Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. तो ऑल द class 12 students, अब हम पढ़ेंगे history का chapter 3 kinship caste and class. Okay, तो ये वाला जो चैप्टर है ना, इसमें हम सोसाइटी के बारे में जानने वाले हैं। जैसे कि चैप्टर टू में मेजर हमने क्या पढ़े थे, बड़े बड़े किंगडम्स के बारे में हमने पढ़ा था कि अच्छा किंगडम में रूल ऐसा चलता था। इस वाले चैप्टर में पर्टिकुलरली आप ना ऑर्डिनरी सिटीजन्स के बारे में भी जानोगे और कैसे पूरी की पूरी सोसाइटी चलती थी, ये हम इस वाले चैप्टर के थ्रू जानने वाले हैं। जैसे मैंने कहा था कि भाई उस समय में ना क्या हुआ, एग्रीकल्चर होना स्टार्ट हो गया था। तो जब एग्रीकल्चर होना स्टार्ट हुआ तो सोसाइटी में क्या क्या चेंज आए ये हम पढ़ेंगे। मैंने कहा इंटरनेशनल ट्रेड हो रहा था किंगडम्स के बीच में, तो सोसाइटी में उसका क्या इफेक्ट पड़ा, ये सब चीज़ें हम इसमें पढ़ने वाले हैं। तभी चैप्टर का नाम क्या है, kinship caste and class. Society, पूरा स्ट्रक्चर, जो सोशल हायरार्कीज होती है वो सब आप वर्ण जो होते हैं हमारे, वो सब चीज़ों के बारे में आप इस वाले चैप्टर के थ्रू जानने वाले हो। ये चैप्टर में आप जो चीज़ों के बारे में सुनोगे, जो वर्ड्स के बारे में सुनोगे, उनसे आप कहीं ना कहीं फेमिलियर भी होगे और पहले भी पढ़ रखी है तो इंटरेस्ट और ज़्यादा आने वाला है। तो टाइम पीरियड इस चैप्टर का वही है, 600 बीसीई से 600 सी। अब तुम कहोगे भाई सेकंड चैप्टर में भी 600 बीसीई से 600 सीई था, इसमें भी वही है। येस गाइस, थर्ड भी, इवन फोर्थ चैप्टर में भी यही टाइम पीरियड हम पढ़ने वाले हैं, क्योंकि गाइस पहले सेकेंड चैप्टर में हमने इस टाइम पीरियड के किंगडम्स के बारे में पढ़ा। अब इस चैप्टर में हम उन किंगडम्स के लोगों के बारे में पढ़ेंगे। इवन हम ये भी पढ़ेंगे कि जो राजा हुआ करते थे किंगडम्स के, जब उनकी मैरिज होती थी तो जैसे वो कौन से किंगडम में करते थे, क्या रूल्स को वो ध्यान रखते थे मैरिज करते हुए, और क्या क्या नॉर्म्स होते थे, क्या क्या रूल्स होते थे जो राजाओं को भी फॉलो करने पड़ते थे, और कौन लोग ऐसे होते थे जो रूल्स नॉर्म्स को फॉलो नहीं करते थे। बहुत कुछ जानने को आपको इस चैप्टर से मिलने वाला है, ठीक है। तो टाइम पीरियड वही रहेगा, यहाँ पे हम सोसाइटी के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो विद दिस स्टार्ट करते हैं हम अपने चैप्टर को। यहाँ ये स्टार्टिंग में यही बता रखा है, तब आपने किंगडम्स के बारे में पढ़ा था, अब वो चेंजेस के बारे में पढ़ा था, वो चेंजेस क्या इफेक्ट देखेंगे हम। जैसे कि देखो यहाँ पे आपको सीधा बता रखा है, जब वो हमारे जो बुक का ब्लैक ब्राउन कोई भी आप कॉर्नर कहते हो वो काफ़ी ना बोरिंग सा लगता है हमारे को जब हम एनसीईआरटी पढ़ना शुरू करते हैं। But I am telling you, अगर उस कॉर्नर को आप समझ चुके हो, वो जो बिल्कुल स्टार्टिंग में होता है, तो आपको पूरा चैप्टर स्मूथ लाइक बटर समझ में आएगा अगर आप सिर्फ इस वाले कॉलम को समझ जाओगे, क्योंकि यही बता रखा होता है कि हमने इस चैप्टर को क्यों पढ़ना है और क्या समझने वाले हैं, ठीक है। तो इसको शुरू करते हैं। बट हाँ, एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गई थी, ये पढ़ाने से पहले, बस स्टार्ट करने से पहले चैप्टर को, ये रहे आपके इस वाले चैप्टर के हैंड रिटन नोट्स। जैसे कि मैंने आपको फर्स्ट और सेकंड चैप्टर में भी बताया था, मैंने हर एक history के चैप्टर के, history नहीं पॉलिटिकल, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, सभी चैप्टर्स के mostly hand written notes create कर दिए हैं। ये सब नोट्स आपको बहुत स्टूडेंट फ्रेंडली लैंग्वेज नोट है, मतलब पूरी एनसीईआरटी की एक एक लाइन को कॉम्पैक्ट फॉर्म में मैंने नोट्स में इंक्लूड कर दिया है। 10-15 पेज के नोट्स है। अगर ये पढ़ लिया तो पूरा चैप्टर, मतलब चैप्टर समझने के बाद ये रीड कर लिए बस, और कुछ आपको there is no need to do anything else, बस इसी से आप रिविजन कर सकते हो। तो ये नोट्स आपको मेरी INSTAGRAM ID पे मिल जाएंगे, आईडी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कहीं ना कहीं तो ज़रूर मिल जाएगा। तो वहाँ से जाके, इंस्टाग्राम से जाके आप हर एक हैंड रिटन नोट्स को भी एक्सेस कर सकते हो, और हैंड रिटन अगर नहीं चाहिए होंगे, मेरी राइटिंग समझ में नहीं आई बाई चांस, तो टाइप नोट्स भी आप चेक कर सकते हो, वो भी बहुत अच्छे हैं। तो नोट्स की बात हो चुकी है, तो अब कई बार ना पढ़ते पढ़ते एनसीईआरटी इतनी लेंदी लैंग्वेज को देख के स्टूडेंट्स को बहुत टेंशन आती है, नोट्स का क्या होगा, तो नोट्स की टेंशन मत लो, बस तुम चैप्टर समझो जैसे मैं आपको समझा रही हूँ, पूरा क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। तो चलो शुरू करते हैं। तो चैप्टर टू में हमने पढ़ा था ना कि एग्रीकल्चर स्टार्ट हो गया था, आयरन का यूज हो गया था, बहुत सारी चीज़ हमने पढ़ी थी चैप्टर टू में।
ओके तो चैप्टर टू में
तो वही चीज़ का इफेक्ट बताया गया, जैसे कि जैसे कि एग्रीकल्चर होना शुरू हुआ तो भाई फॉरेस्ट एरियाज में जो लोग रह रहे थे उनकी लाइफ ट्रांसफॉर्म हो गई, क्योंकि एग्रीकल्चर फॉरेस्ट तक पहुँचने लग गया था। तो भाई जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स रह रहे थे उनको और अंदर जाना पड़ा होगा फॉरेस्ट के, क्योंकि एग्रीकल्चर फॉरेस्ट तक पहुंच रहा था। नेक्स्ट क्राफ्ट स्पेशलिस्ट, बहुत अलग अलग तरीके के क्राफ्ट ट्रेड वगैरह शुरू हो गए थे। तो ऑब्वियसली जब वो ट्रेड करेंगे क्राफ्ट स्पेशलिस्ट, उनके पास पैसा आएगा, तो दे विल बिकम, आप सोचो कि उनके पास अच्छा पैसा आ जाएगा, उनका लाइविंग स्टैंडर्ड्स चेंज होंगे, ठीक है। ऐसे बहुत सारे चेंजेस होने शुरू हुए धीरे धीरे हमारी सोसाइटीज़ के अंदर। Unequal distribution of wealth sharpen the society. अब देखो क्या हुआ, अभी देखो एग्रीकल्चर जिन लोगों ने स्टार्ट करना शुरू करा उनको वो पैसे कमाएंगे, ठीक है। अब कुछ होंगे जिनके पास कोई ऑक्यूपेशन नहीं है, तो obviously unequal distribution of wealth होना शुरू हो गया था इस ज़माने में। जैसे आज के ज़माने में हम कहते हैं ना कि अमीरी गरीबी का फ़र्क है, कोई इंसान कोई काम कर रहा है, मेहनत इतनी करते हैं बट फिर भी उतनी कमाई नहीं हो पाती है। कोई है किसी का वर्क ऐसा है कि हाँ मेहनत उतनी ना हो बट ये स्किल वाला वर्क है तो वहाँ बहुत कमाई हो जाती है। इस टाइप के डिस्ट्रीब्यूशन जैसे आज के समय पे होता है ना, ये आज नहीं हुआ, ये तब से चलता आ रहा है। तो जब एग्रीकल्चर फॉरेस्ट एरियाज तक पहुँचा, कोई क्राफ्टशिप किसी ने करी, किसी ने कोई काम करा, किसी ने कोई ऑक्यूपेशन अपनी स्टार्ट करी, तो अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, अमीरी गरीबी का फ़र्क सोसाइटीज़ में दिखना शुरू हो जाता है। तो ये हम समझेंगे। अब हमें समझते कैसे हैं, अगेन जब भी आप कोई history का चैप्टर पढ़ते हो तो हमेशा हमें पहले बताया जाता है कि हमें इन सब चीज़ों के बारे में समझ में कैसे आया। ये छः सौ बीस सी से छः सौ सी में ये जो सोशल रियलिटीज़ थी इनके बारे में हमें समझ में कैसे आया। तो भाई इनके बारे में समझने के लिए हमारे पास बहुत सारे टेक्सचुअल ट्रेडिशंस है, यानी कि काफ़ी सारी लिखित में हमारे पास बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जिनसे पढ़ के हम समझते हैं कि अच्छा ये सब उस ज़माने में होता होगा, ठीक है। अब कुछ टेक्स्ट ऐसे हैं जो नॉर्म्स ऑफ सोशल बिहेवियर लिखते हैं। सोशल बिहेवियर यानी कि सोसाइटी में कैसे रहना है। जैसे आप हमारे वर्ण सिस्टम से फेमिलियर हो गए जिसमें आता है ब्राह्मण, क्षत्रिय, ठीक है। आप चारों वर्ण के नाम मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। तो ये वर्ण सिस्टम के बारे में ये सब हमें जो है इन टेक्स्ट से जानने को मिला और इनके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले, ठीक है। अब कुछ टेक्स्ट ऐसे होते थे जो बहुत सारी सोशल सिचुएशंस को बताते कि उस ज़माने में सोसाइटी कैसे चलती थी, उस ज़माने में सोसाइटी में लोगों को कैसे ट्रीट करा जाता था, ठीक है। Give a glimpse of social actors, कौन कौन लोग थे जो इंस्क्रिप्शंस लिखवाते हैं, यानी कि राजाओं के बारे में काफ़ी कुछ हमारे को पता चलता है। और अगर हम टेक्स्ट को, अगर हम लोग इन टेक्स्ट को मतलब बहुत केयरफुली स्टडी करते हैं तो हम जान पाते हैं कि अच्छा पिछले ज़माने में ऐसा सब कुछ होता होगा। तो इस वाले बॉक्स में हमें बस ये बता रखा है कि जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं ना हमारे पास, जो टेक्स्ट हमारे को मिले हैं वो इतने यूजफुल है पुराने ज़माने के बारे में जानने के लिए, ठीक है। अब कौन सा टेक्स्ट है जिसको हम अपने इस चैप्टर में बहुत केयरफुली स्टडी करने वाले हैं और केयरफुली हमने उससे मदद ली है, वो है महाभारता, ठीक है।
महाभारत स्टोरी से आप सभी बहुत ज़्यादा फेमिलियर हो गए, ठीक है। तो महाभारत जो है, अभी यहाँ पे हम महाभारत के बारे में जानेंगे गाइस, क्योंकि जब महाभारत को पढ़ा गया और जब इसका एक क्रिटिकल एडिशन बनाया गया तब हमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिली इस वाले पूरे टाइम पीरियड के बारे में जानने को। तो लेटेस्ट स्टडी बुक में हमें क्या बताया गया, तो महाभारत क्या है, एक कलोसल एपिक है ये, जो ऑलमोस्ट पता नहीं कितने ही आप समझो कि बहुत सारे सालों से हमारे सोसाइटी में प्रेजेंट है। और पता है इसमें कितने वर्सेस हैं, ऑलमोस्ट एक लाख वर्सेस हैं हमारे महाभारत के अंदर, ठीक है। और ये जितने भी कुछ, जितनी स्टोरीज़ हैं अलग अलग, जितने वर्सेस हैं महाभारत में, और ये सब चीज़ें हमें हमारी जो सोसाइटी थी ना उसकी सोशल रियलिटीज़ दिखाती थी। सोशल रियलिटीज़ मतलब कि जब वहाँ लोग रहते थे तो क्या क्या रूल्स को फॉलो करा जाता होगा और कैसी सोसाइटी होती होगी, ठीक है। अभी जो है ये महाभारत कंपोज कब हुई थी, कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाता है। तो it was composed over a period of thousand, लगभग थाउजेंड ईयर्स लगे थे महाभारत को कंपोज होने में, और जिसकी डेट हमें लगभग पता है 500 BCE से। और कुछ स्टोरीज जो महाभारत में है वो तो इवन उससे पहले की भी सर्कुलेशन में थी। सेंट्रल स्टोरी क्या है महाभारत की, हम सबको पता है, कौरवाज एंड पांडवाज की जो पर्टिकुलर स्टोरी है उसके बारे में हमने जो है इसमें पढ़ा है। अब ये महाभारत के बारे में हम History में क्यों पढ़े और इस चैप्टर में क्यों पढ़े, क्योंकि गाइस जब हमारे जो हिस्टोरियंस थे, जब उन्होंने History को जानना था तो इन्होंने महाभारत को बहुत अच्छे से स्टडी करा था और वहाँ से हमें History के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिला था, ठीक है। क्योंकि महाभारत में बहुत सारे सोशल नॉर्म्स लिखे गए थे, सोशल प्रैक्टिस लिखी गई थी। अब कुछ जो कैरेक्टर्स होते थे वो उनको फॉलो करते थे और कुछ होते थे जो वो उनको फॉलो नहीं करते थे। अब ये सोशल प्रैक्टिसेस क्या थी वो सब आपको धीरे धीरे चैप्टर में पता चलता रहेगा। तो अब आता है हमारा topic number one, critical edition of Mahabharata, जिसमें एग्जाम में आपको वन मार्कर भी आ सकते हैं और छः मार्कर भी आ सकते हैं, तो इसको बहुत ध्यान से पढ़ना है। क्या है ये क्रिटिकल एडिशन ऑफ महाभारत? तो देखो वी एस सुकथंकर, ये एक बहुत ही आप समझो कि फेमस हमारे यहाँ के संस्कृतिस्ट थे, इनकी ये फोटो है, आप यहाँ पे देख सकते हो वी एस सुकथंकर जी की। तो he did the task of making a critical edition of Mahabharata, ठीक है। उनको जो महाभारत है ना, हमारे पूरे इंडिया में, पूरे के पूरे इंडिया में अलग-अलग जो है संस्कृत वर्जन भी है और अलग-अलग भाषाओं का अलग-अलग वर्जन्स थे। कोई पाली लैंग्वेज में थी, कोई प्राकृत लैंग्वेजेस में थी, इवन संस्कृत लैंग्वेजेस की भी बहुत अलग-अलग जो है वो भी तीन चार मतलब आप समझो बहुत सारी वेराइटीज़ में थी। तो ये जो वी एस सुकथंकर जी थे, मैं अभी सिंपल लैंग्वेज में बता रही हूँ, इन्होंने क्या करा, इन्होंने संस्कृत लैंग्वेज वाली महाभारत ली, इन्होंने सभी डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस की महाभारत को कलेक्ट करा, नॉर्थ साइड से जो मिली, जो साउथ में मिली, because it was in circulation all over our India, ठीक है, पूरे इंडिया में सर्कुलेशन में थी महाभारत। तो हर एक हमारे अलग अलग पार्ट से इन्होंने महाभारत के अलग अलग एडिशंस को कलेक्ट करा, पता नहीं कितने ही पेजेस, कितने ही वर्सेस को इन्होंने स्टडी करा और इनकी पूरी टीम ने, एंड then जाके इन्होंने क्रिटिकल एडिशन निकाला महाभारत का, ठीक है। तो ये है क्रिटिकल एडिशन ऑफ महाभारत, यही बात आपको बता रखी है। तो ये टास्क इन्होंने करा कब था, ये इन्होंने स्टार्ट करा 1919 में ये टास्क स्टार्ट हुआ था। वी एस सुकथंकर संस्कृतिस्ट हैं और इनकी पूरी अपनी टीम थी, ठीक है, बहुत सारी टीम थी इनकी, डजन्स ऑफ स्कॉलर्स थे। तो मैंने जो है समझे, आपको तो सिर्फ वी एस सुकथंकर का नाम मेन पता चला, बट इनके साथ में इनकी बहुत बड़ी टीम भी थी और इन्होंने मिलकर क्रिटिकल एडिशन बनाया महाभारत का, ठीक है। तो आप समझ गए ना तुम कि नॉर्थ से
साउथ में, ईस्ट में, वेस्ट इंडिया में, जहाँ जहाँ पे अलग अलग महाभारत के एडिशंस अवेलेबल थे अलग अलग लैंग्वेजेस में, उन सबको इकट्ठा करा उन्होंने और मेन स्टोरी को उन्होंने वहाँ से जो है पूरा क्रिएट करा। पता है कितने साल लगे थे इसको बनने में? लगभग 47 ईयर्स लग गए थे इस क्रिटिकल एडिशन ऑफ महाभारत को बनने के लिए। तो अब हम जानते हैं how the critical edition of Mahabharata was made. और ये एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि वी एस सुकथंकर और उनकी टीम ने क्या करा था ये क्रिटिकल एडिशन बनाने के लिए। तो फर्स्ट स्टेप क्या है? अब अगर आपने ये फर्स्ट सेकंड थर्ड स्टेप लिख दिए तो एग्जाम में आपको मिल जाएंगे फुल मार्क्स। तो बस इसको रीड करो, मैं आपको समझा देती हूँ। पहला स्टेप था, सबसे पहला स्टेप था Sanskrit manuscripts of the text को कलेक्ट करना, यानी कि सबसे पहले जितनी भी संस्कृत में हमारे पास महाभारत थी रिटन फॉर्म में, उन सबको जो है वी एस सुकथंकर और उनकी टीम ने कलेक्ट करा, written in variety of scripts, ठीक है, and different parts of the country, यानी कि नॉर्थ से साउथ से अलग अलग जगहों से जहाँ जहाँ उन्हें संस्कृत मैन्यूस्क्रिप्ट्स मिली उन्हें इकट्ठा करा। और बाकी लैंग्वेजेस की भी, जैसे प्राकृत, अलग अलग तमिल भाषा, जितनी भी भाषाओं की मिली उन सबको इन्होंने कलेक्ट करा। सेकेंड स्टेप था select the verses that appear common to the most of the version. फिर उन्होंने उन वर्सेस को, जितने भी वर्सेस, वर्स के हो गए आप समझिए श्लोक, जितने भी श्लोक कॉमन थे इन सभी एडिशंस के अंदर, उनको उन्होंने हाईलाइट करा, एक ही जगह पे लिख लिया, आप समझ लो, ठीक है। And third, publish these in several volumes running into 13,000 pages. अब इन्होंने जो कॉमन कॉमन वर्सेस सिलेक्ट करे थे कि भाई ये सभी के अंदर ये वाले वर्सेस कॉमन हैं, उन सबको इन्होंने लिखा। एंड you know कितने कॉमन वर्सेस आए थे, बहुत सारे कॉमन वर्सेस आए थे, ऑलमोस्ट 13,000 पेजेस जो है कि हमारा critical edition of Mahabharata create हुआ था। तो आप सोच सकते हो कि कितना ह्यूज टास्क था इसको परफॉर्म करना, कि कॉमन वर्सेस जितने थे भाई, नॉर्थ में जो एडिशन चल रहा है, जो साउथ में, जो ईस्ट में, जो वेस्ट में है, अलग अलग लैंग्वेजेस में जो लिखा गया महाभारत में, उसके जो कॉमन एलिमेंट्स थे उनको इकट्ठा करा और उनको एक जगह पे ले डाउन करा, सो that उसको पढ़ के जो है और उसको क्रिटिकली स्टडी किया जाए। This project took over 47 years to complete, और इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में 47 ईयर्स का समय लगा। तो आप खुद सोच सकते हो कि ये कितना एक ह्यूज प्रोजेक्ट था, ठीक है। तो ये जो है सिंपल यही था कि how was critical edition of Mahabharata was made. तो ये आपको याद हो गया है। अब अब ऐसे रट्टाफिकेशन भी नहीं करनी पड़ेगी, first step, second step, third step, ठीक है, एंड इट इज डन, ठीक है। अब भाई ये क्रिटिकल एडिशन बनाया क्यों, what was the need of making this critical edition? तो काफ़ी कुछ हमें जानना था, इसलिए हमने ये क्रिटिकल एडिशन बनाया। तो अब क्रिटिकल एडिशन ऑफ महाभारत बताने के बाद हमारे को क्या चीज़ें समझ में आई हमारी सोसाइटी के बारे में, वो हम जानते हैं। तो एग्जाम में ऐसा भी क्वेश्चन आएगा, बताओ क्रिटिकल एडिशन ऑफ महाभारत बनाने के बाद हमें क्या चीज़ें हमारी सोसाइटी के बारे में समझ में आई थी, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता रखा है कि कॉमन एलिमेंट्स ऑब्वियसली थे Sanskrit version of the story में, जो मैन्युस्क्रिप्ट मिली संस्कृत वर्जन में, और जो हमें बाकी मिली है पूरे ऑल ओवर द कॉन्टिनेंट्स पे, काफ़ी सब में जो है आ, वो थे सारे कॉमन एलिमेंट्स भी थे और उन्हीं कॉमन एलिमेंट्स को हमने मेंशन कर दिया था। बट कॉमन एलिमेंट्स के साथ में there were many variations also, यानी कि काफ़ी कुछ रीजनल वेरिएशन थे, यानी कि नॉर्थ में जो स्टोरी बताई जा रही है और जो साउथ में स्टोरी बताई जा रही है, कुछ ना कुछ उनको ट्रांसमिट करने के तरीके में कुछ ना कुछ चेंजेस थे। वेरिएशन मतलब आप मानो कि थोड़ा बहुत चेंज था, ठीक है। ओवरऑल आइडिया वही रहेगा, ओवरऑल स्टोरी वही बताई जाएगी, बट कुछ कुछ बातें जैसे कोई स्टोरी और है, कुछ थोड़े बहुत और चीज़ें ऐड कर दी गई हैं, नॉर्थ में थोड़े अलग तरीके से है, साउथ में अलग तरीके से, ईस्ट में अलग, वेस्ट में अलग, तो इस चीज़ को बोला जाता है वेरिएशन। यहाँ मैंने वेरिएशन की डेफिनेशन भी लिख दिया तुम्हारी समझ के लिए। तो वेरिएशन क्या है? A thing that is slightly different from another, यानी कि ओवरऑल स्टोरी तो वही बताई जाएगी बट थोड़े बहुत चेंजेस होंगे। ऑब्वियसली जब नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट इतना रीजनल चेंज होगा तो थोड़े बहुत चेंजेस होने तो लाजमी थे। तो वो चेंजेस को भी हमारे जो ये वी एस सुधांकर जी थे, उन्होंने ऐसा नहीं करा कि बस कॉमन एलिमेंट्स लिख दिए थे, नहीं, जो जो चेंजेस भी थे ना अलग अलग एडिशंस ऑफ महाभारत में, उनको भी उन्होंने लिखा था कि हाँ भाई नॉर्थ और साउथ वाली में ये डिफरेंस था, नॉर्थ में ये स्टोरी बताई गई, साउथ में ये स्टोरी बताई गई। ये मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता रही हूँ। तो उन जो वेरिएशंस थे उनको भी उन्होंने जो है ऐड करा था क्रिटिकल एडिशन ऑफ महाभारत में, और वो किस में करा था, फुट नोट्स में एंड अपेंडिसेस में। आई होप आपको पता होगा फुट नोट क्या होता है। तो जैसे पूरा पेज होता है और उसके बाद जब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़, अ, जो है हाईलाइट करके then we have foot note also. तो फुट नोट में, अपेंडिसेस में वो जो वेरिएशंस थे, यानी कि जो छोटे छोटे चेंजेस थे महाभारत में पूरे ऑल ओवर द कॉन्टिनेंट जो एडिशंस मिले थे, उनको भी वी एस सुधांकर ने लिख लिया था। और वो जो है चेंजेस हमें अलग अलग टाइप की प्रैक्टिसेस बताते थे कि ठीक है अच्छा ये चेंजेस थे, मतलब कि नॉर्थ और साउथ में ऑब्वियसली कुछ ना कुछ चेंजेस चलते होंगे, तभी वो स्टोरी के ट्रांसमिशन में भी थे। अब उन्हीं को समझना हमारे को और ज़्यादा ज़रूरी था। तो यहाँ पे आपका critical edition of the Mahabharata समझ में आ गया आपको कि कैसे क्रिटिकल एडिशन ऑफ महाभारत बना था, ठीक है। अब आपको पता है जो हमारी नाइनटीन एंड ट्वेंटी सेंचुरी थी, इसमें ज़्यादातर जब भी स्कॉलर कोई भी हिस्ट्री के बारे में जानने की कोशिश करते थे, जैसे किंगडम के बारे में पता चल गया, मगध एम्पायर था, ये एम्पायर था, ये एम्पायर था, पता चल गया। उसके बाद जानना है कि वहाँ पे लोगों का रहन सहन कैसा होता होगा, तो वो सब जानने के लिए ज़्यादातर हिस्टोरियंस ना संस्कृत टेक्स्ट को स्टडी करते थे, यानी कि जो संस्कृत में डॉक्यूमेंट्स मिलते थे और जो कुछ भी संस्कृत डॉक्यूमेंट्स में लिखा होता था वो उसको फेस वैल्यू पे लेते थे। फेस वैल्यू मतलब कि एक बुक ओपन करी है, उसमें कुछ बताया गया है कि, अ, मतलब इन सोसाइटी में अगर इंसान को रहना है तो उसे ये सब प्रैक्टिसेस को फॉलो करना होगा। तो स्कॉलर्स मानते थे कि जो उसमें लिखा है, जो दुनिया है उसे फॉलो करती होगी, यानी कि सब लोग उसको फॉलो करते होंगे, उसको फेस वैल्यू पे लिया जाता था। बट जब धीरे धीरे, पहले तो बस संस्कृत वाले पढ़े जाते ना, बट जब धीरे धीरे अलग अलग लैंग्वेज के जैसे पाली, प्राकृत, तमिल, जब इन लैंग्वेजेस के डॉक्यूमेंट्स आए, जैसे हमने तमिल संगम टेक्स्ट के बारे में पढ़ा था, जब अलग-अलग लैंग्वेजेस के डॉक्यूमेंट्स सामने आए स्कॉलर्स के, तो उन्हें समझ में आया कि नहीं, कभी-कभी ऑब्जेक्शंस भी रेस करे जाते हैं, यानी कि जो संस्कृत टेक्स्ट में लिखा हुआ है ज़रूरी नहीं है कि वो पूरे इंडिया में फॉलो करा जाता था या पूरे कॉन्टिनेंट में फॉलो करा जाता था या हर इंसान फॉलो करता था। कुछ ऐसे भी लोग थे जो उन प्रैक्टिसेस को जो गिवन थी उसको ऑब्जेक्शन उठाते थे, और कुछ ऐसे भी थे जो ऑब्जेक्शन उठाने के बाद समझ जाते थे एंड देन उसको फॉलो कर लिया करते थे। तो ये चीज़ ही आपको यहाँ पे बताई गई है। ये जो इतनी इंग्लिश यहाँ पे लिखी हुई है, इतनी सारी बातें, उसमें सिंपली हमारी एनसीईआरटी में यही बताया गया है दैट जो है जब history history पढ़ी जाती थी नाइनटीन ट्वेंटी सेंचुरी में, उसमें जो है सब कुछ फेस वैल्यू पे लिया जाता था, दैट जो कुछ भी लिखा गया उसे प्रैक्टिस किया गया है। फिर धीरे सब्सिक्वेंटली मतलब उसके बाद समझ लो आप स्कॉलर्स ने पढ़ना शुरू करा बाकी ट्रेडिशंस को, जैसे पाली, प्राकृत, तमिल को पढ़ना शुरू करा और तब उन्हें समझ में आया कि भैया जो कुछ भी नॉर्म्स संस्कृत टेक्स्ट में लिखे गए हैं वो जो है कभी-कभी ओकेजनली, ऐसा नहीं है हर बार रिजेक्ट कर जाते थे, नहीं, कभी-कभी क्वेश्चन भी करे जाते थे और कभी-कभी रिजेक्ट भी करे जाते थे। तो यही चीज़ें आपको इस चैप्टर में जाननी है कि क्या नॉर्म्स थे, किसे एक्सेप्ट करा जाता होगा, किसे रिजेक्ट करा जाता होगा। तो अब आते हैं हम अपने टॉपिक नंबर टू पे, that is kinship and marriage, many rules and varied practices. मैंने आपको क्या कहा था भाई, इस चैप्टर में हम जानेंगे लोगों के बारे में, सिटीजन्स के बारे में। जैसे हमने किंगडम पढ़ लिया ना, किंगडम में दीवारें थी, किंगडम में एलिफेंट वाली आर्मी की ज़रूरत थी, इतनी आर्मी की ज़रूरत थी, किंगडम को जो है और ट्रेड करने के लिए जो है उन्हें अपना एक शहर बनाना पड़ता था, पॉलिटिकल सेंटर्स बनाने पड़ते थे। ये तो किंगडम की बात हो गई, यहाँ हम लोगों की बात करें, हमारे तुम्हारे जैसे। तो यहाँ पे हम ये जाने कि जब शादी की जाती थी तो क्या चीज़ों को ध्यान में रखा जाता था।
इस वाले टॉपिक
में आप यही जानोगे कि जैसे जब शादी हुआ करती थी तो क्या परंपराएं फॉलो करी जाती थी, क्या मान्यताएं होती थी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। और साथ ही के साथ में आप फैमिलीज़ के बारे में भी जानोगे कि किस टाइप की फैमिलीज़ हुआ करती थी और रिलेटिव्स जो होते थे उस वहाँ पे क्या सिस्टम चलता था। जैसे आजकल हमारे ज़माने में मेनली अगर आपको तो न्यूक्लियर फैमिली ज़्यादा आजकल होती है, ठीक है। मैं नहीं कह रही हूँ कि जॉइंट फैमिली होती है, हाँ जॉइंट फैमिलीज़ भी होती है, बट मेजरली आजकल अगर देखा जाए तो न्यूक्लियर फैमिलीज़ होती है। तो उस ज़माने में कैसा होता था, फैमिली टाइज कैसे होते थे, ये सब हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में। तो सबसे पहले एक छोटी की फैमिली सी डेफिनेशन अगर बोलो व्हाट इज़ फैमिली, तो फैमिली क्या, group of people who are related to each other, जो लोग एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं, बाय बर्थ आपको, बाय ब्लड आपको, वो हम कह सकते हैं वो है हमारी फैमिली, ठीक है। अब सब फैमिली सेम नहीं होती है। अब ये क्या मतलब वो सब फैमिली सेम नहीं, ऑब्वियसली हर फैमिली एक दूसरी फैमिली से डिफरेंट है। जैसे कि कुछ वेरिएंट नंबर्स, यानी कि किसी की फैमिली में चार जन है, किसी की फैमिली में आठ है, किसी की फैमिली में बारह है, कोई जॉइंट फैमिली में रह रहा है, कोई न्यूक्लियर फैमिली में, एनीथिंग यू कैन कंसिडर, ठीक है। Their relationship with one another, एक दूसरे के साथ जैसे रिलेशनशिप है वो काफ़ी डिफर कर सकता है। And the kind of activities they share, यानी कि एक्टिविटी आप समझो कि भाई घर में जो है फादर है वो बाहर जाके काम कर रहे हैं एंड ही इज़ अर्निंग, या इधर मदर इज़ अर्निंग, ये सब तरीके के क्या क्या एक्टिविटीज़ घर में कौन क्या परफॉर्म कर रहा है, ये सब डिफरेंट होती है हर फैमिली के अंदर, ठीक है। Often people belonging to the same family, family मतलब क्या है, जो लोग एक फैमिली में रहते हैं they share food and other resources. Family मतलब ही क्या है, फूड, रिसोर्सेज, लाइफ आप अपने साथ जो है शेयर कर रहे हो। Work and perform rituals together, जितने भी रिचुअल्स होते हैं वो सब एक साथ परफॉर्म करना। जैसे सिंपल आप मानो जब हमारे घर में पूजा की जाती है, जब हमारे घर में कोई फेस्टिवल होता है, तो वो सब हम अपने फैमिली वालों के साथ ही मनाते हैं ना, तो आप यही समझ लो, ये होती है हमारी फैमिली। सिंपल समझ गए। आप पढ़ेंगे हम किन फोक के बारे में, जिससे आप कह सकते हो रिश्तेदार। तो यहाँ हम किन फोक के बारे में जानने वाले हैं। अब किन फोक क्या होता है, kinfolk is usually a group of people related by blood.
यानी कि हमारे रिश्तेदार। तो जो हमारे रिलेटिव्स होते हैं वो भी तो हमारे बाय ब्लड हम उनसे कनेक्टेड होते हैं ना, तो यही चीज़ को बोला जाता है किन फोक। अब यहाँ पे हम पढ़ क्यों रहे हैं इस चीज़ के बारे में? हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि पहले ज़मानों में, और मतलब आप अभी भी मान सकते हो दैट हर जगह पे फैमिली टाइज को अलग अलग कंसिडर करा जाता था। जैसे कि कुछ सोसाइटी में काफ़ी सारे एरियाज़ ऐसे थे, काफ़ी सारे लोग ऐसे थे जहाँ पे किन फोक जो होते हैं, यानी कि जो कज़न्स होते हैं उनको जो है ब्लड रिलेशन में कंसिडर करा जाता है, और कुछ ऐसे हुआ करते थे जो कज़न्स को जो है ब्लड रिलेशन में कंसिडर नहीं किया करते थे। ये चीज़ क्लियरली हमारी एनसीईआरटी में गिवन है। Whereas family ties are often regarded as natural. Family तो नेचुरल है ही ना, फैमिली से तो आप by birth by blood connected हो, जो आपके रियल सिस्टर ब्रदर हो गए, मदर फादर हो गए, यहाँ तो connected obviously you are, natural ties है यहाँ पे आपकी। बट जब बात आती थी किन फोक की, यानी कि रिश्तेदार आप कह सकते हो, तो they are defined in other ways, ठीक है। कुछ इंस्टेंट कुछ ऐसी सोसाइटीज़ थी जहाँ पे जो कजन्स हो गए, किन फोक, यानी कि जो आपके आगे फैमिली वाले रिलेटिव्स होते हैं उनको भी पूरा जो है ब्लड से कनेक्टेड माना जाता था, और कुछ सोसाइटीज़ ऐसी थी जो जो है नहीं मानते थे कजन्स को ब्लड रिलेटिव्स, ठीक है। तो यही सिंपल सी चीज़ यहाँ पे आपको बता रखी है। अब आते हैं हम नेक्स्ट चीज़ पे, जो हमारे को जो है हिस्टोरियंस ने बताई है कि हमारे को ना एलाइट फैमिलीज़ के बारे में तो बहुत कुछ पता है, यानी कि राजा महाराजाओं की फैमिली के बारे में ऑब्वियसली we know कि हाँ भाई इनकी शादी इस वाली रानी से हुई थी, ये वाली रानी की शादी इस घराने में हुई थी, ये सब चीज़ें एलाइट फैमिलीज़ के बारे में हमें बहुत कुछ पता है। बट जो ऑर्डिनरी पीपल हैं, जो आम ज़िंदगी के लोग होते थे, उनके बारे में हमें नहीं पता कि वहाँ पे उनकी मतलब मैरिज के समय पे क्या क्या प्रैक्टिसेस फॉलो किया जाती थी। बट फिर भी जो है हिस्टोरियंस ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी है फैमिलीज़ के बारे में जानने के लिए और उनका एटीट्यूड टुवर्ड्स किनशिप, अपने रिलेटिव्स की तरफ क्या एटीट्यूड रहता है वो जानने की कोशिश करी है। अब तुम सोचोगे हिस्टोरियंस को क्या पढ़ी है, फैमिली में क्या चल रहा था और वो रिलेटिव्स के साथ कैसा जो है एटीट्यूड होता था, रिलेशन होता था जानने की, तो इससे एक इंसान की थिंकिंग पता चलती है। यही चीज़ हमें बता रखी है। Historians analyses the family relationships कि एक फैमिली में उस ज़माने में कैसे रिलेशन होते थे, और जो है किनशिप में यानी कि जो पूरी फैमिली रिलेटिव्स होते हैं ना उसमें कैसा रिलेशनशिप शेयर करा जाता, वो भी जानने की इन्होंने कोशिश करी है, क्योंकि उससे एक इंसान का एटीट्यूड पता चलता है। तो चलो जानते हैं हिस्टोरियंस ने क्या-क्या पता लगाया। अब यहाँ पे आता है हमारा topic number 2.2, that is the idea of patrilineal. Patrilineal मतलब फादर टू सन। ज़्यादातर हमारे जितने भी किंगडम्स हुआ करते थे वो पेट्रिलिनी पे चलते थे, यानी कि जो फादर की थ्रोन है वो बेटे को मिलेगी। समझ गए ना? पेट्रिलिनी मतलब सिंपल ही है, फादर टू सन। और ये सिर्फ ऐसा नहीं होता था कि राजघरानों में चलता था, नहीं, नॉर्मली में भी जो ऑर्डिनरी सिटीजन्स की लाइफ में भी ऐसे ही होता था दैट घर के हेड फादर हैं and when he is no more तो ज़्यादातर सारी रिसोर्सेज जो है बेटों के पास जाती थी, और कई बार एक्स्ट्रा शेयर होता था बड़े बेटे का, यानी कि जो एल्डेस्ट सन होता है। तो ये पेट्रिलिनी के सिस्टम ज़्यादातर हमारे यहाँ पे फॉलो किया जाता था। तो यही चीज़ आप समझने वाले हो इस पूरे पूरे के पूरे हमारे चैप्टर में हमें यही जानना है कि परिवार और जो है पूरा का पूरा जो सोशल सिस्टम था हमारी सोसाइटी में कैसा चलता था। तो यहाँ पे पहले हमारे को महाभारत के बारे में बता रखा है, क्योंकि महाभारत से हमें जो है काफ़ी कुछ जानने को मिला। ये जो पेट्रिलिनी का सिस्टम है ना, यानी कि फादर टू सन जो थ्रोन जो जाएगी, इसके बारे में हमें महाभारत में देख के जो है महाभारत पढ़ने के बाद और ज़्यादा पता चला। ऐसा नहीं है कि उससे पहले नहीं पता था, उससे पहले भी हमें पता था दैट फादर टू सन वाला जो है सिस्टम चलता था, बट हाँ इसे पढ़ने के बाद वी गॉट मोर प्रूफ्स और कहाँ कहाँ पे इसे फॉलो करा जाता था, ये सब हमारे को और अच्छे से पता चला। तो महाभारत एक स्टोरी है जिसमें पूरा का पूरा हमें बता रखा है कुरु किंगडम के बारे में, ठीक है, एंड जो पूरा का पूरा आपको महाभारत के बारे में तो पता ही होगा, ठीक है। तो जो है यहाँ पे हमें बता रखा है पूरी की पूरी हमारी स्टोरी महाभारत की, और यहाँ ये कहा है, यही जो मैंने आपको बताया कि भाई महाभारत में हमें पेट्रिलिनी सिस्टम दिखा रखा है। ओके, तो यहाँ पे आपको पूरी जो बात मैंने आपको समझाई है वो ही गिवन है कि महाभारत में हमें पेट्रिलिनी के बारे में बताया गया था और उससे पहले भी ऑब्वियसली था, बट महाभारत में पढ़ने के बाद पेट्रिलिनी सिस्टम को हमें समझ में आया दैट ये आइडिया बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल था हमारी सोसाइटी में, दैट जो है फादर की जितने भी थ्रोन है या आपको जो भी एसेट्स है बाद में किसे मिलेंगे, बच्चों को मिलेंगे। यहाँ पे आप कुरु जनपद के बारे में भी देख सकते हो, ये पूरा का पूरा आपको गिवन है। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, जहाँ पे हमें और अच्छे से बता रखा है पेट्रिलिनी के बारे में। वैसे मैं आपको हिंदी में सब बता चुकी हूँ जो कुछ भी यहाँ पे लिखा है। तो पेट्रिलिनी मतलब क्या होता है, sons could claim the resources of the father, ठीक है। किंग के केस में उनको थ्रोन मिलेगी, राजगद्दी मिलेगी, और नॉर्मली जो कुछ भी जैसे नॉर्मल सिटीजन जो है उनमें भी यही होता था कि फादर की जितने भी ज़्यादातर एसेट्स हैं वो बाद में बेटे को मिलते थे। Most ruling dynasties from six century B C E, six century B C E से ज़्यादातर जितनी भी रूलिंग डायनेस्टी थी इसी सिस्टम को फॉलो किया करती थी। जैसे हमने देखा मौर्यन डायनेस्टी के अंदर इसी तरीके से जो है सक्सेशन टू थ्रोन हुआ था। अब ऐसा अगर केस हो कि अगर बेटा ना हो, अगर किसी राज्य का कोई बेटा ना हो, तो क्या होता था उस समय में, उन सिचुएशंस में उनके ब्रदर जो होते थे वो थ्रोन को लिया करते थे, ठीक है, राजगद्दी उनके भाई को मिलती थी। बाई चांस अगर भाई भी ना हो तो किन्समैन, समझो कि चाचा हो गए या कोई और रिश्तेदार, किन्समैन मतलब क्या हो गया, रिश्तेदार, ठीक है, कोई मेल मेंबर उनके रिश्तेदारी में, वो क्लेम करता था थ्रोन को। एंड वुमेन का क्लेम करना थ्रोन को, यानी कि राजगद्दी पे जो वाइफ हो गई या मदर जो हो जाती है, उनका आना बहुत रेयर और एक्सेप्शनल होता था। फॉर एग्जाम्पल प्रभावती गुप्ता, इनका नाम आप अपने ज़्यादातर हर history के चैप्टर में पढ़ोगे, she was a exceptional queen. याद है ना इनकी शादी कहाँ हुई थी, she was from the Gupta empire. इनकी शादी कहाँ हुई थी, वकटाज में हुई थी, है ना, और वहाँ पे जो है शी वॉज द क्वीन, तभी इन्होंने लैंड ग्रांट्स भी करे थे। तो बहुत एक्सेप्शनल केस में वुमेन को राजगद्दी मिलती थी एंड प्रभावती गुप्ता उसमें से इनकी एग्जाम्पल है। यहाँ गिवन है in very exceptional circumstances women such as Prabhavati Gupta exercise power, तभी इन्होंने लैंड ग्रांट्स भी करे थे। याद है ना आपको, हमें, हमने पढ़ा था कि वुमेन को तो अभी आगे पढ़ लोगे आप, प्रॉपर्टी रिसोर्सेज का एक्सेस नहीं था, तो फिर कैसे लैंड ग्रांट करते थे, तो प्रभावती गुप्ता क्वीन थी, ठीक है। Patrilineal was not unique to ruling families also, ये हमें, मैं आपको सब हिंदी में बता चुकी हूँ, बस तुम्हें रीड करा रही हूँ कि एनसीईआरटी पढ़ते हुए आपको अजीब ना लगे क्या लिखा है। ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि पेट्रिलिनी यानी कि फादर टू सन ऐसा नहीं है कि सिर्फ राजघरानों में होता था, नॉर्मली में भी हर फैमिली के अंदर जो है इसी चीज़ को फॉलो करा जाता था। एंड हमारे जो ऋग्वेदा में मंत्रास लिखे हैं उसमें भी ये चीज़ एविडेंट है, it is evident in the mantras in the ritual text such as Rigveda. तो ये सब प्रैक्टिसेस के बारे में हमारे जो टेक्स्ट हैं उनके में भी गिवन है। बस जो है इट इज़ पॉसिबल, यहाँ पे ये भी बता रखा है कि ज़्यादातर जो वेल्दी लोग होते थे वो डेफिनेटली इस चीज़ को फॉलो करते होंगे, जैसे अमीर अमीर लोग भी तो होते थे उस ज़माने में, गहापति जैसे हमने पढ़ा था, समानताज हमने पढ़े थे, बहुत अमीर लोग बिजनेसमैन हो गए, लैंड होल्डर्स हो गए जिन पे बहुत पैसा होता है, वो तो ज़रूर ही पेट्रिलिनी को फॉलो करते थे। एंड इवन ब्राह्मण्स जो हाई स्टेटस लोग होते थे वो तो डेफिनेटली पेट्रिलिनी को फॉलो करते ही करते थे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे बता रखी है। तो यहाँ पे पेट्रिलिनी का सिस्टम कंप्लीट। अब आते हैं topic number 2.3, rules of marriages. यहाँ पे मैंने आपको कहा था ना कि शादी करते समय क्या परंपराएं फॉलो करी जाती है, किस चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है, कैसे फैमिली टाइज बनती हैं, ये सब हम इसके बारे में जानने वाले हैं। तो sons were important for continuity of the patrilineage, तो बेटे का होना बहुत ज़रूरी था सो दैट थ्रोन आगे जो है पूरा का पूरा जो है पेट्रिलिनेज सक्सेशन टू थ्रोन हो पाए। और वैसे भी अब डॉटर्स जो है, डॉटर्स का कोई क्लेम नहीं होता था अपने फादर की रिसोर्सेज पे, ठीक है। डॉटर्स जैसे मैंने सिंपल आप समझ सकते हो इस चीज़ से कि जो हाउस होल्ड की रिसोर्सेज है उस पर डॉटर्स का हक नहीं था। एट द सेम टाइम जो फैमिली है, जो फादर हैं, जो मदर है, पूरी की पूरी फैमिली की ड्यूटी होती थी कि जो उनकी बेटी है ना उनको उन्हें मैरी करना होता था outside the kin, outside the kin, यानी कि अपने, अपनी जो फैमिली टाइज होती है, अपना जो किन होता है, और अभी आप आगे पढ़ोगे अपने गोत्र से बाहर जो है शादी करना ड्यूटी होती थी। इस वाले प्रैक्टिस को बोला जाता है एक्सोगेमी। अब यहाँ पे आप सब पढ़ोगे कितने टाइप्स की मैरिजेस हमारे को यहाँ पे हुआ करती थी और कितने टाइप्स की मैरिजेस को वेरीफाइड एंड मान्यता दी जाती थी और किसको अच्छा नहीं माना जाता था, समझ गए आप। तो marrying them into the families outside the kins were considered desirable. Desirable ये माना जाता था कि बेटी की शादी कहाँ हो, अपने किन फोक से बाहर हो। अभी अच्छे से और समझ जाओगे आप। It means that the life of young girls and women belonging to the families, चाहे वो हाई स्टेटस की हो, ज़्यादातर हर में ये फॉलो करा जाता था कि जो मैरी है, जो लड़की की शादी है, वो राइट टाइम पे राइट पर्सन से हो जाए। और राइट पर्सन से मतलब ये होता था कि उनके किन फोक से बाहर जो है फादर की ड्यूटी है या ड्यूटीज़ होती थी कि वो एक अच्छा सा उनके लिए वर ढूंढे और वो आउटसाइड द किन फोक होना चाहिए उनकी मैरिज करने के लिए।
Okay, तो बेसिकली
बेसिकली मतलब क्या हुआ कि लड़कियों के लिए, डॉटर्स के लिए जो है डिज़ायरेबल होता था कि उनकी शादी कहाँ की जाए, आउटसाइड द किन, यानी कि अपनी फैमिली से बाहर, इवन अपने गोत्र से भी बाहर शादी करना डिज़ायरेबल माना जाता था। अभी आगे आप उस चीज़ को भी समझ जाओगे। तो जो है ड्यूटी होती थी फैमिली की अपनी कि राइट टाइम पे राइट पर्सन से जो है डॉटर के फैमिलियल टाइज जो है, यानी कि शादी जो है उन्हें करवाना होता था। It was a duty of the family और इसी चीज़ से जो है राइज होती है बिलीफ ऑफ द कन्यादान और the gift of daughter in marriage was an important religious duty of the father. ये फादर्स की इंपॉर्टेंट रिलीजियस ड्यूटी होती थी दैट वो अपनी गर्ल के लिए, अपनी बेटी के लिए एक बिल्कुल ही राइट मैन चूज़ करे और उनकी शादी जो है राइट एज राइट टाइम पे उन्हें करवानी है, ठीक है। जैसे सन के लिए उनका क्या था दैट पेट्रीलिनी के according that after they die तो उनका पूरे के पूरे रिसोर्सेज जो है उनके सन संभालेंगे। और बेटियों के लिए क्या था कि yes they have to choose, उनकी ड्यूटी थी that they have to choose a right man for their daughters, ठीक है। अब धीरे धीरे क्या होने लग गया, नए नए टाउन्स बनने लग गए, नए नए प्रैक्टिसेस आने लग गई, ठीक है, शहर बन गए, बाजार बन गए, गांव बन गए, सेटलमेंट बहुत ज़्यादा इमर्ज होने लग गई। तो तब कहीं ना कहीं इन बिलीफ्स के ऊपर क्वेश्चन उठना शुरू हुआ कि क्यों क्वेश्चन, जैसे आज के समय में भी तो बहुत सारी चीज़ों के ऊपर क्वेश्चन होते हैं, जैसे हो सकता है उस ज़माने में भी क्वेश्चन होता हो दैट क्यों गर्ल्स का हक नहीं है, या फिर जो है आ, कि, मतलब कि क्यों सिर्फ बाहरी किन फोक से मैरिज करनी है, या एनीथिंग लाइक दिस। यहाँ गिवन है हमारे को बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन जो है उस ज़माने में भी हुए। तो उसके बाद ब्राह्मण्स ने ले डाउन करे हमारे लिए धर्मशास्त्र, जिसके बारे में आपने चैप्टर टू में भी पढ़ा था, बट वहाँ हमें धर्मशास्त्र सिर्फ किन के पढ़े थे हमने कि जो क्षत्रिय होते हैं उन्हें धर्मशास्त्र के अकॉर्डिंग किस चीज़ों को फॉलो करना होता है। यहाँ आप पूरी सोसाइटी में जो बातें गिवन है धर्मशास्त्र में रिलेटेड टू मैरिज वो आप पढ़ने वाले हो। तो जब क्वेश्चन उठने शुरू हुए, अलग अलग प्रैक्टिसेस फॉलो हो रही थी ना, उन पर जब क्वेश्चन उठने शुरू हुए तो ब्राह्मण्स ने लिखे धर्मशास्त्र।
जो अलग अलग
तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में दैट क्यों धर्मशास्त्र लिखे गए थे। तो when faced with the challenges, जब जो प्रैक्टिसेस चल रही हैं सोसाइटी के अंदर, जब उन पे क्वेश्चंस उठने शुरू हुए तब ब्राह्मण्स ने ले करे क्या हमारे धर्मशास्त्र। एंड धर्मशास्त्र मतलब क्या है, codes of social behaviour, social behaviour कैसा रहेगा, इन सबको बारे में, कैसे सोसाइटी में एक इंसान को रहना है, ये सब चीज़ों के लिए ब्राह्मण्स ने लिखे धर्मशास्त्र, ठीक है। अब कब लिखे गए थे धर्मशास्त्र, ये वन मार्कर है पूरा, आप यहाँ पे इसको धर्मशास्त्र को वन मार्कर मार्क कर लीजिए। From 500 BCE these norm were compiled in Sanskrit. Compiled मतलब पूरा लिखा गया, एवरीथिंग वाज डन, पूरा उनको डॉक्यूमेंट कर लिया गया होगा इन संस्कृत। एंड इनको धर्म सूत्रास भी बोला जाता है और धर्मशास्त्र भी बोला जाता है, ठीक है। The most important of such works, ऐसा ही एक वर्क और इंपॉर्टेंट है जो है हमारा मनुस्मृति। और ये तो और ये कब कंपाइल हुआ था, ये कंपाइल हुआ 200 BCE से 200 CE में। तो मनुस्मृति के बारे में I hope if you are familiar with. तो मनुस्मृति कब हमारी कंपाइल हुई थी, वन मार्कर क्वेश्चन है ये, 200 BCE and 200 CE के बीच में मनुस्मृति कंपाइल हुई थी। इसमें भी बहुत सारे रूल्स, बिहेवियर, सोशल नॉर्म्स लिखे गए हैं दैट वी शुड फॉलो, ठीक है। They were meant to be followed by Brahmans in particular and the rest of the society in general. Basically जितने भी रूल्स लिखे गए थे धर्मशास्त्र में और धर्मसूत्रास में कहो आप या मनुस्मृति में कहो, ये ब्राह्मण्स को तो पर्टिकुलरली फॉलो करने थे एंड बाकी जितने भी हमारे लोग रहा करते थे इन जनरल सबको फॉलो करने चाहिए, ठीक है।
ऐसा था कि मतलब ब्राह्मण्स को तो करने ही करने हैं और सोसाइटी में जनरली जो इन्हें फॉलो करना चाहिए उन्हें डेफिनेटली फॉलो करें वो, ठीक है।
Okay okay, अब यहाँ
अब जब ये धर्मशास्त्र लिखे गए थे तो ब्राह्मण्स ने कहा कि ये तो यूनिवर्सल है, यानी कि जो कुछ भी धर्मशास्त्र में लिखा गया है वो हर कोई फॉलो कर सकते हैं, इट इज़ वेरी यूनिवर्सल, हर किसी को फॉलो करना भी चाहिए और फॉलो कर भी सकता है। बट जितनी रीजनल डाइवर्सिटी थी हमारे यहाँ पे, आप आज के समय भी देख सकते हो इंडिया में बहुत ज़्यादा रीजनल डाइवर्सिटीज़ है हमारे यहाँ, इतने सारे डिफरेंट डिफरेंट कल्चर्स है, we are not one culture, हमारे इतने सारे ब्यूटीफुल डिफरेंट कल्चर्स हैं। तो जब ये नॉर्म्स लिखे गए थे तो कुछ एरियाज थे जहाँ पे इन सबको फॉलो करा जाता था और कुछ एरियाज़ में फॉलो नहीं करा जाता था या फिर क्वेश्चन करा जाता था इनको फॉलो करने पे, ठीक है। तो वो अभी आप जान लोगे कि कैसे काफ़ी एरियाज ऐसे थे जहाँ धर्मशास्त्र की बातों को माना जाता था, कुछ ऐसे थे जो नहीं मानते थे, कुछ ऐसे थे जो धर्मशास्त्र की कुछ बातों को मानते थे, कुछ को नहीं मानते थे। ये सब चीज़ें आप इसके थ्रू समझने वाले हो। अब हमारे धर्म सूत्राज में जो है या धर्मशास्त्र आप कह सकते हो, इसमें एट टाइप की मैरिजेस बता रखी हैं, उनमें से फोर टाइप की मैरिजेस जो हैं, ठीक है, मैरिज करते समय मतलब किस टाइप से मैरिज होगी, फोर टाइप की मैरिजेस को सही कह रखा है और बाकी जो लास्ट की फोर है उनको नहीं। तो हमारी बुक में फोर ही गिवन है, एट गिवन नहीं है। तो जो फोर हमारे यहाँ पे एक्सेप्ट करी गई हैं ब्राह्मण्स ने वो हम पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो एग्जाम में ये डायरेक्ट पूछा जा सकता है, बताओ इन मैरिजेस के बारे में। तो धर्म सूत्राज में eight forms of marriages given है, उसमें से first four are considered as good, पहली चार सही हैं, गुड हैं according to Brahmans, according to our Dharmashastra, while the remaining were condemned, यानी कि रिमेनिंग को सही नहीं माना जाता था, ठीक है। It is possible that these were practice by those who did not accept Brahmanical norms. So obviously जो ब्राह्मणिकल नॉर्म्स में धर्मशास्त्र में बिलीव नहीं करते थे वो शायद बाकी बची हुई चार को प्रैक्टिस करते होंगे।
तो मैरिज का अभी
बट समझ में आ गया। अब जब भी मैंने आपको मैरिज के बारे में बताया तो मैंने आपको कहा था कि एक रूल फॉलो करा जाता था, यानी कि कहा जाता था इसे फॉलो करना चाहिए अकॉर्डिंग टू ब्राह्मणिकल नॉर्म्स कि गोत्र के बाहर मैरिज होनी चाहिए। तो चलो जानते हैं गोत्र क्या होता है। तो ये एक और ब्राह्मणिकल प्रैक्टिस थी, ब्राह्मण्स की प्रैक्टिस थी। It was evident from thousand B C E, thousand B C E के बाद से ये देखा जाने लगा to classify people in terms of gotra, लोगों को उनके गोत्र में क्लासीफाई करना, और ब्राह्मण्स में तो ये स्पेशली होता था। अब ये गोत्र क्या होता है? गोत्र मतलब होता है, मतलब एक इंसान का जो गोत्र होता है वो उनके वैदिक सीयर के नाम पे रखा जाता है, ठीक है। And all those who belong to the same gotra were regarded as his descendant, ठीक है। और जो सेम गोत्र के होते हैं वो उन्हीं वैदिक सीयर के डिसेंडेंट माने जाते हैं, ठीक है। तो two roles about the gotra were particularly important, दो गोत्र के रोल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। पहला, women were accepted to give up their father's gotra, यानी कि जब वुमेन की शादी होगी, एक लड़की की जब शादी हो जाती है तो जो गोत्र उसको अपने फादर से मिला था वो गोत्र उनको लीव करके जो उनके हस्बैंड का गोत्र है उसे अडॉप्ट करना पड़ेगा, ठीक है। एंड नेक्स्ट ये था कि उनको जो है, ज़्यादातर ये होता था कि जो फैमिली में जब भी शादी करी जाएगी एक लड़की की तो वो आउटसाइड द गोत्र करी जाए। तो ये रूल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते थे, ठीक है। अब हमें ये जानना है कि ज़्यादातर लोग इसको फॉलो करते थे या नहीं करते थे, तो जानने के लिए हम लोगों के नाम पढ़ सकते हैं। ज़्यादातर जब भी किसी का नाम रखा जाता था उनके गोत्र में से निकाल के रखा जाता था, तो उससे हमें पता चल जाता है कौन लोग इसको प्रैक्टिस करते होंगे, कौन लोग इसको प्रैक्टिस नहीं करते होंगे। तो अभी आपको सारा क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा कि कैसे लोग प्रैक्टिस किया करते थे, कैसे नहीं करते थे। यहाँ पे हमें एग्जाम्पल बता रखा है गोत्र की प्रैक्टिस का by the help of Satavahana rulers. वैसे ज़्यादातर बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस हुआ करता था हमारे यहाँ पे ये। अब सातवाहना रूलर्स आई होप आपको याद हो, हमने पढ़ा था चैप्टर टू में, किंगडम वाले चैप्टर में सातवाहनास के बारे में हमने पढ़ा था। तो सातवाहनास ने कहाँ पर रूल करा था? वेस्टर्न इंडिया में और डेक्कन में रूल करा था इन्होंने सेकेंड सेंचुरी बीसी से सेकेंड सेंचुरी सीई में, ठीक है। बहुत सारी इंस्क्रिप्शंस हमें इनकी मिली है, इसलिए हम इनकी फैमिली टाइज के बारे में जान पाए हैं, इनके फैमिली रिलेशनशिप्स के बारे में जान पाए हैं, ठीक है। अब बहुत सारे सातवाहना रूलर्स ऐसे थे जिन्होंने पॉलीगेनस मैरिज कर दी। पॉलीगेनस मतलब मैंने आपको बताया था, यानी कि एक से ज़्यादा वाइफ्स होना। पॉलीगेनस मैरिज बहुत सारे सातवाहना रूलर्स ने करी थी, ठीक है। अब इन सातवाहना रूलर्स की जो वाइफ्स थी यानी जो इनके यहाँ की वुमेन थी, इसमें हमने एक चीज़ देखी दैट यहाँ पे इन्होंने उस प्रैक्टिस को फॉलो नहीं करा था। कौन सी प्रैक्टिस? वो प्रैक्टिस जिसमें अकॉर्डिंग टू गोत्र जो है कहा गया था कि जो फादर का गोत्र है वो लड़की को शादी के बाद चेंज कर लेना है और वो अपने हस्बैंड के गोत्र को अडॉप्ट करेगी। ये प्रैक्टिस कई बार जो है सातवाहना किंगडम में हमने देखा कि नहीं हुई। जैसे कि उनकी जो वाइफ थी उन्होंने बाद में भी अपने फादर के गोत्र को ही अडॉप्ट करके रखा, जैसे कि गौतमा एंड वशिष्ठा। तो ये दो गोत्र है, गौतमा और वशिष्ठा। तो जब सातवाहना रूलर्स की वहाँ पे जो प्रिंसेस आई, उन्होंने क्या करा, उन्होंने अपने हस्बैंड का गोत्र अडॉप्ट नहीं करा, उन्होंने वही गोत्र अपना कंटिन्यू करा। तो दिस वॉज, आप कह सकते हो कि ये अलग था, ब्राह्मणिकल नॉर्म्स में लिखा था चेंज करना पड़ेगा, बट यहाँ पे उन्होंने उसको फॉलो नहीं करा। बट कहीं ना कहीं उन्होंने उस ब्राह्मणिकल नॉर्म को फॉलो कर रहे थे, जैसे polygamous marriage was allowed, more than several wives was allowed, तो वो वहाँ पे उन्होंने फॉलो करा था, ठीक है। तो अब इससे हम सिर्फ ये नहीं कह सकते कि भाई सातवाहन रूलर्स ब्राह्मणिकल नॉर्म्स को नहीं मानते थे कि उनकी वाइफ्स ने अपना गोत्र जो है चेंज नहीं करता, नहीं, वो पैट्रिलिनी में बिलीव करते थे, यानी कि उनके यहाँ पे सक्सेशन टू थ्रोन कैसा होता था, फादर टू सन का होता था, तो उस चीज़ को तो वो मानते थे। तो हम ये नहीं कह सकते हैं सोसाइटी में ये सातवाहना रूलर्स का हमें एग्जाम्पल इसलिए दिया है कि हम ये नहीं कह सकते कि एक इंसान जो है या फिर कोई रूलर्स होते थे वो पूरी तरीके से नॉर्म्स को नहीं मानते थे, कुछ नॉर्म्स को कोई मानता था, कुछ को कोई नहीं मानता।
एक और चीज़ यहाँ पे बता रखी है,
Some of these women belong to the same gotra, और इनफैक्ट ऐसा भी था सातवाहना रूलर्स में काफ़ी सारी जो इनकी वुमेन थी वो सेम गोत्र की थी। अब मतलब refer to a marriage outside the unit.
एक्सोगेमी
और जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग ऑफ द चैप्टर में पढ़ाया था मैरिज के रूल के बारे में, तो कन्वीनियंट ये माना जाता था कि लड़की की शादी हो उनकी किनफोक से बाहर, उनके गोत्र से बाहर। और यहाँ पे सातवाहन रूलर्स में क्या देखा गया, इन सातवाहना रूलर्स में जो उनकी वाइफ्स आई थी कई बार सेम गोत्र की होती थी। This run counter to the ideal of exogamy recommended in the Brahmanical text, यानी कि ये तो ब्राह्मण्स के टेक्स्ट के खिलाफ था, उससे अलग था, अपोजिट था उससे। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सातवाहनस क्या नहीं मानते थे ब्राह्मणिकल नॉर्म्स को? नहीं, ऐसा नहीं है। सातवाहनस ब्राह्मणिकल नॉर्म्स को मानते थे। जैसे वो पेट्रिलिनी को तो डेफिनेटली फॉलो करते थे, उन्होंने सेवरल वाइफ्स वाली भी मैरिज करी थी, तो कहीं पे माना जाता था, कहीं पे नहीं माना जाता था। अब यहाँ पे हमें ये बता रखा है ये वाले बॉक्स के अंदर कि कौन से एरियाज थे हमारी कंट्री के जहाँ पे एंडोगेमी को फॉलो करा जाता था। एंडोगेमी मतलब अपने ही किन ग्रुप में शादी करना, अपने जो पूरा का पूरा अपना किन फोक है ना, यानी कि अपनी रिश्तेदारी, अपनी कम्युनिटी के अंदर शादी करना जहाँ पे अलाउड था। तो वो कौन सा एरिया थे? साउथ में। हमारे यहाँ पे साउथ इंडिया में काफ़ी सारे एरियाज ऐसे थे where marriages among kin folk, जिसको हम कहते थे कज़न्स के बीच में मैरिजेस होना, वो अलाउड था और वहाँ पे वो प्रैक्टिस करा जाता था। एंड ये क्लोज नेट कम्युनिटी बनाती थी, यानी कि पूरा क्लोज नेटेड कम्युनिटी थी, बहुत फैली हुई फिर नहीं होगी कम्युनिटी, क्लोज नेटेड थी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कहाँ पे हमारी कंट्री में दिस वॉज प्रैक्टिस्ड बेसिकली। तो साउथ इंडिया में ये प्रैक्टिस करा जाता था that among the kin folk, kin folk मतलब कजन्स के बीच में मैरिजेस होना, it was practice here. It is likely that there were variation in other parts of the subcontinent. अब ऐसा हो सकता है कि ऐसा नहीं है हमारे पूरे कॉन्टिनेंट में ये चीज़ फॉलो करी जाती हो, नहीं, कहीं पे फॉलो होती थी, कहीं पे नहीं होती थी। यही चीज़ हमें समझ में आई है अभी तक पढ़ के कि एक चीज़ हमने पढ़ी मैरिज की, तो मैरिजेस के क्या रूल थे कि भाई आउटसाइड किन फोक करनी है, यानी कि कजन्स एंड जो आपके रिलेटिव थे उससे बाहर शादी करनी है, गोत्र से बाहर शादी करनी है। तो ज़्यादातर इन चीज़ों को फॉलो करा जाता है, कुछ कुछ जगह थी जहाँ पे नहीं भी करा जाता था। और ऐसा नहीं है सिर्फ पुराने ज़माने में हो रहा था गाइस, अगर आप अभी तक इन चीज़ों को पढ़ रहे हो तो आप समझ सकते हो हमारे यहाँ आज भी ऐसा ही होता है। कुछ लोग नॉर्म्स को फॉलो करते हैं, काफ़ी जगहों पे नॉर्म्स फॉलो होते हैं, और जैसे जैसे सोसाइटी में चेंजेस आ रहे हैं कहीं पे नहीं भी फॉलो होते। तो इट इज़ वेरी कॉमन, पुराने ज़माने से भी ऐसा ही चलता था, ठीक है। तो अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, दैट इज़ वह मदर्स इंपॉर्टेंट। यहाँ हम वुमेन के रोल के बारे में पढ़ेंगे। जैसे आज के ज़माने में भी हम जो है we talk about women freedom, ठीक है। तो इसी चीज़ को थोड़ा बहुत हम समझने की कोशिश करेंगे, वह वुमेन इंपॉर्टेंट। तो सबसे पहले फिर से यहाँ पे हमारे को जो है ना एग्जाम्पल दे रखा है सातवाहना रूलर्स का। तो ये सातवाहना रूलर्स में काफ़ी कुछ जो है हमें जानने को मिलता है इनके थ्रू। कुछ प्रैक्टिसेस थी जिन्हें ये बहुत फॉलो करते थे, कुछ थी जिनको ये नहीं फॉलो करते थे। तो बहुत सारे सातवाहना रूलर्स ऐसे थे जिनको नाम मिलता था उनकी मदर से, ठीक है। जैसे कि जो सातवाहना रूलर्स का आपकी बुक में नाम बता रखा है, जैसे कि जो रूलर है उनका नाम से पहले लिखा हुआ है गौतमी पुत्र, ठीक है। क्योंकि मैंने अभी आपको ऊपर बताया था जो सातवाहना वाइफ्स थी, जो सातवाहना रूलर्स की रानियाँ थी, उन्होंने अपने फादर के गोत्र को ही कंटिन्यू करा था, हस्बैंड वाले को नहीं करा था। वहाँ पे मैंने दो गोत्र आपको बताए थे, गौतमी और वशिष्ठ, ठीक है।
तो मे बी प्रोनाउंस रॉन्ग करियो, वशिष्ठ, ठीक है। तो वो जो गोत्र बताए थे, तो उन्हीं गोत्र से जो बच्चे थे आगे, जो उनके सन थे, उनका नाम पड़ा था। जैसे कि गौतमी पुत्र और आगे राजा का नाम हो गया, वशिष्ठ पुत्र और आगे का राजा का जो रूलर है उनका नाम। इससे हमें ये समझ में आता है that yes mothers were definitely important there, but again यहाँ पे आपको बता रखा है that we need to be cautious before arriving at any conclusion.
तो हो गया।
Conclusion पे आने से पहले हमें ये चीज़ ध्यान रखनी है, in the case of Satavahanas also succession to the throne was generally patrilineal. Obviously women important थी उनके यहाँ पे, बट जो सक्सेशन टू थ्रोन था यानी कि राजगद्दी किसको मिलती थी, बेटों को ही मिलती थी, या जो वो सिस्टम था ना कि अगर बेटे नहीं हैं तो भाई को या फिर कोई किन को मिलेगी, पेट्रिलिनियल सक्सेशन ही ज़्यादातर सातवाहना रूलर्स में फॉलो करा जाता था। तो देखो कितना कुछ जान लिया हमने सातवाहना रूलर्स के बारे में। पहले हमने ये जाना कि इनकी सेवरल वाइफ्स वाली मैरिज थी, कौन सी मैरिज है वो, उसका नाम बताना मेरे को, एग्जाम में से वन मार्कर्स में आ सकती है। फिर हमने ये जाना कि सातवाहना रूलर्स में जो महारानियाँ थी, जो रानियाँ थी, उन्होंने अपने फादर के गोत्र को ही कंटिन्यू करा था। वैसे ब्राह्मणिकल नॉर्म्स के अकॉर्डिंग फादर के गोत्र को लीव करके हस्बैंड का गोत्र अडॉप्ट करना होता है, ठीक है। फिर तीसरी चीज़ अब हमने यहाँ पे क्या पढ़ी कि काफ़ी सारे जो रूलर्स होते थे सातवाहना रूलर्स, उनको जो नाम मिलता था अपनी माताओं से, उनका वो अपनी माताओं का नाम अपने पीछे लगाते थे, ठीक है। उनके नाम की वजह से गौतमी पुत्र, वशिष्ठ पुत्र, this was very particular in them. But इसका मतलब ये नहीं है that we can say that हाँ वुमेन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। सक्सेशन टू थ्रोन तो उनके यहाँ पे भी अकॉर्डिंग टू पेट्रिलिनी, जो ब्राह्मणिकल नॉर्म्स के अकॉर्डिंग गिवन है, जो महाभारत में हमने देखा सक्सेशन टू थ्रोन, तो इनके यहाँ भी पेट्रिलिनी था। तो ये सब ऐसी ये चैप्टर है हमारा, बार बार हमें बताया जाएगा कि ये चीज़ प्रैक्टिस होती थी, कहीं पे ये चीज़ होती थी, कहीं पे ये चीज़ प्रैक्टिस होती थी। तो चलो आगे आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, दैट इज सोशल डिफरेंसेस, कि सोसाइटी में कैसे डिफरेंसेस होते थे, ठीक है। हम पढ़ेंगे सोशल डिफरेंसेस के बारे में एंड बेसिकली इसमें हम वर्ण सिस्टम के बारे में जानने वाले हैं, ठीक है। तो चलो यहाँ अब हम चलते हैं अपने टॉपिक पे, जहाँ पे हम पढ़ेंगे 3.1 the right occupation, that according to वर्ण जो है हमारे धर्मशास्त्र में क्या क्या ऑक्यूपेशंस प्रेस्क्राइब थी सभी वर्ण के लिए हमारे, ठीक है। तो धर्मशास्त्र या धर्मसूत्रास में जो है, अ, रूल्स अबाउट ऑक्यूपेशन, ऑक्यूपेशन मतलब कौन क्या कार्य परफॉर्म करेगा, ठीक है, वो सब हमारे को गिवन थे फोर वर्ण्स के लिए। तो आई होप आपको फोर वर्ण्स पता हो। हमारे फोर वर्ण्स है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्यास एंड शूद्रास, ठीक है।
ब्राह्मण, क्षत्रिय,
तो जानते हैं हम क्या क्या ऑक्यूपेशन हमारे को गिवन है अकॉर्डिंग टू, uh, धर्मशास्त्र, क्या क्या किस वर्ण को क्या ऑक्यूपेशन परफॉर्म करनी है। तो ये डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन में आ सकता है, ठीक है। तो इसको आप बहुत अच्छे से ध्यान रखना, तभी मैंने इसको येलो से हाईलाइट भी कर दिया है। तो ब्राह्मण्स जो होते थे, ठीक है, जो ब्राह्मण है they were suppose to study and teach Vedas, ठीक है, उनको स्टडी करने थे वेदास। आपको हमारे वेदास पता है या नहीं, ठीक है, we are having our four Vedas. तो ब्राह्मण्स की ड्यूटी ऐसी थी कि उनको स्टडी करना है वेदास को और उसको सोसाइटी को टीच भी करना है, ठीक है। Perform sacrifices and get sacrifices and give gifts and receive gifts.
ठीक है, perform
Gifts देने का भी उनकी ड्यूटी थी दैट वो गिफ्ट्स, uh, बांटेंगे एंड रिसीव भी करते थे वो काफ़ी गिफ्ट्स, ठीक है।
अब क्षत्रिय का क्या ड्यूटी थी? क्षत्रिय की ड्यूटी होती थी what to engage in warfare, यानी कि वॉरफेयर ज़्यादातर किंग जो समझो आप, किंग की ड्यूटी है अपनी प्रजा को बचाना, वॉरफेयर में जाना, ठीक है। प्रोटेक्ट पीपल, अपनी आम जनता को, अपनी प्रजा को प्रोटेक्ट करना, एडमिनिस्टर करना, पूरा का पूरा शासन संभालना, जस्टिस देना, यानी कि ऐसा किसी के साथ नाइंसाफी हो तो जस्टिस देना, स्टडी द वेदास, ये भी क्षत्रियस की ड्यूटी थी कि उन्हें वेदास को पढ़ना है, उन्हें समझना है एंड जो बातें लिखी गई हैं उनको फॉलो भी करना है, एंड गेट सेक्रीफाइसेस परफॉर्म, इनको सेक्रीफाइसेस करवाने होते थे, ठीक है। And next is make gifts, और गिफ्ट्स देने होते थे, राजा का काम था, क्षत्रियस का काम होता था दैट उनकी जो वेल्थ है उससे वो लोगों को गिफ्ट भी दे, ठीक है। अब नेक्स्ट आती थी हमारी जितनी भी लास्ट थ्री ऑक्यूपेशन, जैसे आप मानो एग्रीकल्चर हो गया, क्राफ्ट हो गया, ट्रेड हो गया, ये सब जाते थे हमारे वैश्यास के लिए, ठीक है। They use to engage in agriculture, pastoralism and trade, ठीक है। तो ये जाता था हमारे वैश्यास के पास में। अब लास्ट जो था हमारा कौन सा आया हमारा शूद्रास, ठीक है। They were assigned only one occupation that was serving the three higher ones. तो शूद्रास की क्या ड्यूटी थी कि उनको जो थ्री वंस थे, जैसे कि जो होगा हमारे ब्राह्मण, क्षत्रिय एंड वैश्य, इनको इन्हें सर्व करना होता था, ठीक है। तो शूद्रास की ये ड्यूटी थी एज पर द धर्मशास्त्र। तो आप इस का आप ध्यान रखना, ये एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन में आ सकता है कि आपको ब्राह्मणिकल नॉर्म्स के अकॉर्डिंग या आपको धर्म सूत्रास के अकॉर्डिंग वर्ण्स के लिए क्या क्या ऑक्यूपेशन डिजायरेबल बताई गई थी, ठीक है। तो विद दिस ये टॉपिक कंप्लीट हमारा। अब हम ये जानते हैं कि ब्राह्मण्स क्या स्ट्रेटजी यूज़ करा करते थे कि इन नॉर्म्स को सोसाइटी में फॉलो किया जाए। तो यही है इस टॉपिक का नाम, that what were the strategies जिससे ब्राह्मण्स ये करते थे कि ये स्ट्रैटेजी को फॉलो किया जाए। तो ब्राह्मण्स की दो से तीन स्ट्रैटेजी थी। पहला ये था कि वो कहते कि ये जो वर्ण का ऑर्डर है, ये जो वर्ण सिस्टम है, इट वॉज डिवाइन ओरिजिन।
ब्राह्मण ये जो ब्राह्मण।
क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये जो पूरा वर्ण सिस्टम है ये क्या है, ये डिवाइन ओरिजिन है, यानी कि ये पूरा डिवाइन के थ्रू बताया गया है and we should follow this, ठीक है। नेक्स्ट वो एडवाइस करते थे किन को कि वो जितने भी नॉर्म्स है उनको फॉलो करें, जितने भी धर्मशास्त्र में नॉर्म लिखे गए हैं उनको किंग को फॉलो करना चाहिए, ठीक है। And the third, they attempted to persuade people that their status were determined their birth. और वो लोगों को ये बताते थे कि जो उनका स्टेटस है कि वो अपनी लाइफ में आगे क्या करेंगे, क्या ऑक्यूपेशन करेंगे, ये बाय बर्थ ही डिटरमाइंड होता है, ठीक है। तो ब्राह्मण्स की क्या स्ट्रेटेजी थी, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा भाई, भाई ब्राह्मण्स क्या प्रैक्टिस स्ट्रेटेजीज को फॉलो करा करते थे सो दैट सोसाइटी में वन सिस्टम चलता रहे और उस चीज़ को फॉलो किया जाए। तो पहले they use to say that ये जो है डिवाइन ओरिजिन है वन सिस्टम हमारा। नेक्स्ट जो है वो ये कहते थे कि जितने भी क्षत्रियाज हैं उनको हर नॉर्म को, धर्मशास्त्र में लिखे हुए नॉर्म्स को किंगडम में फॉलो करना चाहिए। थर्ड वो ये कहते थे दैट जो लोगों का स्टेटस है, व्हाट अ पर्सन इज, वो डिटरमाइंड होता है उसके बर्थ से एंड उनके वर्ण के अकॉर्डिंग ही दे हैव टू एक्ट, ठीक है। हाउएवर ऐसा नहीं है कि ये आसान था हर जगह पे एजर्ट करना। कुछ लोग थे जो इसको फॉलो करा करते थे, कुछ लोग थे जो फॉलो नहीं करते थे। इवन महाभारत में भी हमने काफ़ी सारे ऐसे आपको बताया गया है कि ऐसे काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हैं जहाँ पे कुछ बातों को फॉलो किया गया है और कुछ को नहीं किया गया है, ठीक है। तो चलो आगे का चैप्टर हम कंटिन्यू करते हैं। अब हम वर्ण सिस्टम के बारे में भी पढ़ चुके हैं हमारा। अब नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं हम हमारा that is three point two non Kshatriya king. अब जैसे कि मैंने आपको बताया अभी कि वर्ण सिस्टम के according Kshatriyas use to be king, Kshatriyas को किंग बनना होता था। बट हमारी सोसाइटी में हमारे पास ऐसे एग्जाम्पल है जहाँ पे नॉन क्षत्रिय राजा भी बने हैं। तो गाइज ये पूरा चैप्टर ही आपको ये चीज़ बता रहा है कि ये नॉर्म्स है, ये रूल्स है, बहुत जगहों पे फॉलो होते थे। जिन जिन जगहों पे जो चीज़ नहीं फॉलो होती थी वो मेजर हाईलाइट कर रखी है, जैसे कि सातवाहना रूलर्स के बताया, बाकी जगहों पे फॉलो होता होगा बहुत सारी चीज़ों को कि भाई किन फोक के आउटसाइड शादी होनी है, ठीक है, गोत्र को जो वुमेन है उन्हें लीव करके हस्बैंड के गोत्र को अडॉप्ट करना है। मेजर एरियाज़ में इसको फॉलो किया जाता था, जहाँ नहीं फॉलो किया जाता था या जिस जिस किंगडम में जिस समय पे नहीं फॉलो हुआ वो, वो आपको यहाँ पे बता दिया गया है, ठीक है। तो आप जानते हैं नॉन क्षत्रिय किंग्स के बारे में। तो अकॉर्डिंग टू द शास्त्र, शास्त्र मतलब जो धर्मशास्त्र है हमारे, उनके अकॉर्डिंग सिर्फ क्षत्रिय ही किंग बन सकते हैं। हाउएवर हमारे पास इतने सारे रूलिंग लीनिएज है यानी कि किंगडम्स है जहाँ पे नॉन क्षत्रिय राजा भी बने। इनफैक्ट मौर्यास, मौर्य डायनेस्टी के बारे में अभी हमने पढ़ा दैट इट वाज कितना बड़ा एम्पायर था। मौर्यन एम्पायर के समय पे तो ओडिशा तक जो है पूरा का पूरा अशोका के समय पे हमारा एम्पायर फैल चुका था। तो मौर्यन एम्पायर के ऊपर बहुत ज़्यादा डिबेट करा जाता है। तो बुद्धिस्ट टेक्स्ट जो है वो कहते थे कि ये कौन है, क्षत्रियाज है, बट ब्राह्मणिकल टेक्स्ट उनको they describe them of being low origin. तो ये आप पढ़ सकते हो, हमारी एनसीईआरटी में ये बताया गया है दैट मौर्यन एम्पायर यानी कि जो मौर्याज थे उनके ऊपर डिबेट करी जाती है। जितने भी बुद्धिस्ट टेक्स्ट है यानी कि जो बुद्धिज्म डॉक्यूमेंट्स हमारे को मिले, जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट है उसमें बताया गया है that Mauryans were Kshatriyas and Brahmanical text describe them as the low origin, ठीक है। अब शंगास एंड कनवास बताया गया जो मौर्यस के बाद डायनेस्टी आई थी, ठीक है, ऐसा नहीं है मगध में उसके बाद कोई डायनेस्टी नहीं आई थी, नो, मौर्यास के बाद आए थे Shungas and Kanvas, they were the immediate successor of Mauryas. Mauryas के बाद इनकी डायनेस्टी स्टार्ट हो गई थी, दे वर ब्राह्मण्स, तो ये ब्राह्मण्स थे। In fact political power was effectively open to anyone who can muster the, आप समझो कि भाई ऐसा नहीं था, पॉलिटिकल पावर उसके लिए ओपन थी जिनके अंदर स्ट्रेंथ हो, जिनके अंदर काबिलियत हो, तो पॉलिटिकल पावर उनके लिए बिल्कुल ओपन थी and it was really dependent on birth as Kshatriya. तो हमारे को भी बताया गया है, काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हमारी history में ऐसे देखे गए हैं जहाँ पे नॉन क्षत्रिय किंग भी बने हैं on the basis of their valour, on the basis of their, आप कह सकते हो उनका जो पूरा का पूरा अपना रिसोर्सेज थी, जो उनकी पावर थी उसके बेसिस पे। तो चलो हम इसका अब एग्जाम्पल्स हमारे को यहाँ पे बताएंगे। तो एग्जाम्पल में सबसे पहले हमें बता रखा है शाका, ठीक है। शाकास कौन थे? शाकास सेंट्रल एशिया को रूल करे थे, वो गुजरात वाले एरिया को मैंने आपको बताया था, फोटो में दिखाया था। दे वर रिगार्डेड एज मेलेट्स, ठीक है, मे बी मैं प्रोनाउंस गलत कर रही हूँ, आप इसकी स्पेलिंग याद रखो, एम एल ई, ये पूरी आप स्पेलिंग यहाँ पे पढ़ सकते हो। जो शाकास थे, दे वर राजा, दे वर किंग, बट इनको क्या बोला जाता था? दे वर नॉन क्षत्रिय तो इनको कई बार क्या बोला जाता था? मेलेट्स बारबेरियंस और आउटसाइडर्स क्योंकि ये बाहर से आके they started ruling in central India वाले पार्ट में, ठीक है। हाउएवर बहुत अर्लीस्ट इंस्क्रिप्शन में हमें ये पता चला है कि एक बहुत फ़ेमस शाका रूलर थे जिनका नाम था रुद्रदमन। उन्होंने सुदर्शन लेक जो है उसको रीबिल्ड कराया था। एंड वो संस्कृत ट्रेडिशन से फेमिलियर थे और कहीं ना कहीं उनको प्रैक्टिस करते थे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो शाका रूलर जिनको बारबेरियन आउटसाइडर बोला जाता है, उनमें से एक शाका रूलर ऐसे थे जो संस्कृत ट्रेडिशंस को आप समझो जो नॉर्म्स होते थे उनको फॉलो करते थे और उनसे फेमिलियर भी थे, ठीक है। तो एग्जाम में वन मार्कर आएगा ये, कौन से रूलर ने सुदर्शन लेक रीबिल्ड कराई थी। इस पे एक सोर्स भी गिवन है जो कई बार बोर्ड एग्जाम में आ जाती है, तो वो सोर्स बेस्ड क्वेश्चन में मैं आपको करवा दूंगी, तो इसको आपको याद रखना है, ठीक है। अब next the best known ruler of Satavahana dynasty. अब फिर आ गई सातवाहना डायनेस्टी के रूलर्स के बारे में, क्योंकि इनके यहाँ बहुत सारे एक्सेप्शन है। तो एक बहुत फेमस रूलर है सातवाहना डायनेस्टी के जिनका नाम है गौतमी पुत्र श्री सतकानी। तो ये देख रहे हो आप, इनके नाम के पहले इनकी मदर का नाम लिखा गया है, गौतमी पुत्र Sri Satakarni. He claim to be a unique Brahmin. ये ब्राह्मण थे, बट ये साथ के साथ क्या थे गाइस, ये किंग बन गए थे ऑब्वियसली। तो ब्राह्मण्स को तो वैसे ब्राह्मण्स की ऑक्यूपेशन अलग बताई गई थी, बट ये जो सातवाहना रूलर थे ही वॉज द किंग, ठीक है।
श्री सतकानी,
अब इनके बारे में क्या बताया गया है कि ये क्लेम करते थे और इंश्योर करते थे कि इंटर मैरिज ना हो अमंग द फोर वर्ण्स। तो अपने राज्य में ये क्या करते थे कि चार वर्ण के बीच में इंटर मैरिजेस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। जो जिस वर्ण का है उनकी शादी उसी वर्ण में हो, ठीक है। एट द सेम टाइम इन्होंने खुद क्या करा था, इन्होंने मैरिज अलायंस बनाया था with the king of Rudradaman. Rudradaman कौन है, अभी ऊपर पढ़ा ना, शाका रूलर, जिनको इनफैक्ट आउटसाइडर बोला जाता था, मेलेच बोला जाता था, इन्होंने उन्हीं के किनफोक में शादी करी थी। तो आप समझ सकते हो कि ये कुछ चीज़ों को फॉलो करते थे, कुछ को नहीं करते थे। The Satavahana claim to be Brahmans, whereas according to Dharmashastra Brahmans को लिए क्या गिवन था कि उन्हें जो है वेदास को टीच करना है, एंड वो हमने पूरा का पूरा पढ़ा है, बट वो खुद राजा बन जाते हैं। उसके बाद पहले उन्होंने अपने पूरे किंगडम में कहा था कि वर्ण ऑर्डर को फॉलो करना चाहिए, शादी वर्ण के बीच में होनी चाहिए, एंड खुद उन्होंने शाका रूलर की क्लैन में जो है पूरा किंगडम में आप कह सकते हो किनफोक में शादी करी थी। तो यहाँ पे आप समझ सकते हो कि पूरे के पूरे ब्राह्मणिकल टेक्स्ट को किसी चीज़ों को कहीं फॉलो करा जा रहा था, किसी चीज़ों को कहीं फॉलो करा जा रहा था, सिंपल। तो as we have seen they practice endogamy instead of exogamy system recommended in the Brahmanical text. I hope अब मुझे बताने की जरूरत नहीं है एंडोगेमी क्या है और एक्सोगेमी क्या है। क्या थी कि अपने ही किनफोक के अंदर शादी करना, ठीक है, और एक्सोगेमी क्या थी, अपने किनफोक से आउटसाइड शादी करना, जो ब्रह्मण के ब्राह्मणिकल नॉर्म्स के अकॉर्डिंग सही था।
एंडोगैमी इन्होंने
तो इन्होंने काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें थी जो ब्राह्मणिकल नॉर्म में गिवन है, ये फॉलो नहीं करते थे। तो ये चीज़ हमें सातवाहना रूलर की कंप्लीटली समझ में आ चुकी है। अब हम आते हैं टॉपिक 3.3 पे, दैट इज जातिज एंड सोशल मोबिलिटी। अब हम बाकी चीज़ों के बारे में जानेंगे, जैसे जातिज के बारे में जानेंगे। देखो वर्ण्स तो होते थे वो चार हमारे परमानेंट थे, फिक्स थे, बट जो जाति होती थी वो परमानेंट फिक्स नहीं होती थी। तो यही चीज़ आपको बता रखी है कि ब्राह्मणिकल थ्योरी में जैसे वर्ण बेस्ड होते थे बर्थ पे, जाति भी बेस्ड ऑन बर्थ होती थी बट जाति फिक्स नहीं होती थी। जैसे वन टू चार ही है ना, जाति बहुत सारी हुआ करती थी। जब भी ब्राह्मण्स को कोई ऐसा पर्टिकुलर न्यू ग्रुप मिलता था, जिनको जो है उनको कोई एक नाम देना होता था तो वो उनको एक जाति में कंसिडर किया करते थे। जैसे कि जो लोग फॉरेस्ट एरियाज़ में रहते थे, उन्हें निषद कहा जाता था। जैसे कि महाभारत में एकलव्य के बारे में हमने पढ़ा था, वो एक निषद थे, ठीक है? यानी कि वो लोग जो फॉरेस्ट में रहते हैं, ठीक है? एंड नेक्स्ट और गोल्ड स्मिथ जैसे कि एक ऑक्यूपेशन करने वाले लोग हैं गोल्ड स्मिथ सुनार आप समझ लो तो उनको क्या बोला जाता था? सुवर्णकारा, ठीक है, ये पूरा रीड कर सकते हो आप। तो जो कोई भी फोर वन ऑर्डर में सेट नहीं बैठते थे, ये पूरी बात लिखी गई है whoever did not easily fit into the four fold one system जो एक particular occupation four fold one system में फिट नहीं बैठती थी दे क्लासिफाइड देम एज जाति, उनको जाति में क्लासिफाई कर दिया जाता था। जैसे कि फोर वन ऑर्डर में ब्राह्मणिकल्स के, ब्राह्मण्स के लिए गिवन था, teach, study Vedas, perform sacrifices, gifts देना एंड गिफ्ट को रिसीव करना। राजा क्या था? वॉर करना है, प्रोटेक्ट करना है पीपल को, एडमिनिस्ट्रेशन, जस्टिस करना है। और वैश्यास के लिए क्या था? एग्रीकल्चर, पेस्ट्रोलिज्म और ट्रेड करना। और शूद्रास के लिए तीन वर्ष को सर्व करना। बच्चा ये अब मैंने बढ़ाया फॉरेस्ट के लोग, तो फॉरेस्ट के लोगों को कौन से वन सिस्टम में? वन सिस्टम में वो नहीं आते थे, वो आते थे जाति में। जाति भी बाय बर्थ डिटरमाइंड होती थी, जो जिस जाति में पैदा हुआ है वो वहीं पे उनको उसको वहीं पे वो रहते थे, वो उनकी जाति मान ली जाती थी। तो जैसे जो फॉरेस्ट एरिया के लोग थे उन्हें निषद बोला जाता था, जो गोल्ड वाले होते थे उनको ये बोला जाता था, जो फिशिंग कम्युनिटी होती थी उनका अपना अलग नाम था, दे वर नोन एज अलग अलग जाति, ठीक है। जाति इसकी क्या मेजर वो थी कि वो एक कॉमन ऑक्यूपेशन को शेयर करते थे एंड उनको कई बार श्रेणीज और गिल्ड्स भी वो में कंसिडर करा जाता था। हमने चैप्टर टू में पढ़ा था श्रेणीज और गिल्ड, अलग अलग श्रेणीज होती थी, अलग अलग गिल्ड होती थी, कोई क्राफ्ट पर्सन की है, कोई फिशरमैन की है, कोई गोल्ड की है, कोई अलग ब्लैक स्मिथ की हो गई, अलग अलग श्रेणीज और गिल्ड। तो वो जाति जो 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 ऑक्यूपेशन परफॉर्म कर रहा है, जो वन में नहीं आ रही है, वो जाति इसमें आ जाते थे, ठीक है। तो चलो आगे पढ़ते हैं हम। ये हमें बता रखा है यहाँ पे कि जो अब ये जाति के लोग हैं, जैसे ब्राह्मण्स के बारे में जानने के लिए हमारे बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, वहाँ से जान लेते हैं। क्षत्रिय राजाओं के बारे में जानने के लिए तो बहुत सारे एविडेंस है हमारे पास। और जो ये जाति के लोग हुआ करते थे अलग अलग, इनके बारे में जानने के लिए हमारे पास ज़्यादातर कोई डॉक्यूमेंट नहीं है। एक है एग्जाम्पल हमारे को मिला है, एक कहानी का एग्जाम्पल हमें मिला है।
एक एग्ज़ाम्पल
कहाँ से मिला था? स्टोन इंस्क्रिप्शन से मिला था, मध्य प्रदेश, आप उस ज़माने में बोल सकते हो इसे कहा जाता था मंदसर, ठीक है। क्या स्टोन इंस्क्रिप्शन था? सिल्क वीवर्स की एक गिल्ड आप कह सकते हो, उनका हमारे को स्टोन इंस्क्रिप्शन मिला है। वो बेसिकली रहते थे गुजरात में, वहाँ ब्रैकेट में गुजरात को लिखा गया लता, तो they were particularly living in Gujarat, या उस ज़माने में लता कहते थे, उस रीजन के वो रहने वाले थे। वहाँ से वो माइग्रेट करके मध्य प्रदेश आते हैं और मध्य प्रदेश के दशापुर वो जाते हैं। क्यों जाते हैं? क्योंकि उनको सुनने में आया था कि जो वहाँ के राजा हैं वो बहुत ज़्यादा काइंड और जेनरस है, इसलिए वो माइग्रेट करके आते हैं। इट अंडर वहाँ पे पूरा बता रखी है कि उन्होंने बहुत डिफ़िकल्ट जर्नी उनकी थी कि वो बहुत मुश्किलों से जो है पूरा अपना, आप समझो ना कि पूरा माइग्रेट करा उस ज़माने में, अपना पूरा घर, पूरी अपनी पूरी कम्युनिटी को लेकर वो आए और रास्ते में उन्हें बहुत मुसीबतें सहनी पड़ी। एंड वो गए क्यों थे? क्योंकि उन्होंने यहाँ दशापुर के लोकल किंग की बहुत तारीफ़ें सुनी थी, इसलिए वो उनके किंगडम में सेटल होने के लिए गए थे। तो आप समझ सकते हो कि कई बार ये ऐसा होता होगा उस ज़माने में जहाँ पे जाति जो है इधर से उधर माइग्रेट करती होंगी, ठीक है। तो ये हमारे को यहाँ पे गिवन है, तो ये हमें सोशल सोसाइटी के बारे में वहाँ पे बता रखा है। तो विद दिस ये कंप्लीट हो गया। अब हम यहाँ जा पढ़ते हैं। अब ज़्यादातर जो लोग शेयर्ड क्राफ्ट को या एक ऑक्यूपेशन पर्टिकुलर को शेयर करते थे वो अपनी एक मेंबरशिप सी बना के रखते थे, यानी कि वो उनकी एक ऑर्गेनाइजेशन होती थी, सब लोग वो साथ में रहा करते थे। और कई बार वो अपनी रिसोर्सेज को पूल भी करते थे, यानी कि जो उनकी कमाई होती थी, जो उनके पैसे हैं वो उनको कई बार पूल भी करते थे। और हमारे पास एक एग्जाम्पल भी है कि कई बार ये लोग गॉड के मतलब कि ऑनर में टेम्पल्स भी बनवाया करते थे। तो काफ़ी सारी जाति ऐसी हुआ करती थी, हमें पर्टिकुलर बता नहीं रखा है। There was a craft, craft वाले थे कोई, ठीक है, क्राफ्ट स्पेशलाइजेशन इनका था। तो उन्होंने क्या करा था, उन्होंने अपनी रिसोर्सेज को पूल करा था, एक मेंबरशिप बना ली थी उन्होंने अपनी कि सब लोग वहाँ पे क्राफ्ट प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो उन्होंने अपनी एक मेंबरशिप बना रखी थी। एंड उन्होंने अपनी रिसोर्सेज को पूल करके अपने पैसे को इकट्ठा करके उन्होंने सन गॉड के ऑनर में जो है एक टेम्पल भी बनवाया था। तो यानी कि आप समझ सकते हो कि वैसे तो जाति एक पर्टिकुलर जाति का एक इंसान है, उसके पास इतना पैसा नहीं होगा कि वो एक टेम्पल बनवा पाए, वो राजाओं के पास होता था। बट कई बार ऐसा करते थे कि जो अलग एक जाति है पर्टिकुलर, उसके सभी के सभी लोग एक मेंबरशिप तरीके से रहते थे, एक कम्युनिटी बना के अपने रहते थे एंड अपनी रिसोर्सेज को इकट्ठा करके जो है कभी-कभी बनवाया करते थे मंदिर भी, ठीक है। तो ये वाला टॉपिक आपका कंप्लीट। अब हम कुछ और चीज़ जाने वाले हैं, वो है beyond the four worns integration, कि क्या इन फोर वंस के बीच में इंटीग्रेशन होता था या नहीं होता था, ये आप जानोगे इस टॉपिक में। गाइस तो आप पढ़ते हैं बियॉन्ड द फोर वंस, ठीक है। फोर वंस के बाहर के बारे में अब हमें यहाँ से जानकारी मिलने वाली है। तो यहाँ पे हमें ये बताया गया है कि वो लोग जिनकी जो प्रैक्टिसेस थी, जो कुछ भी वो चीज़ों को प्रैक्टिस करते थे, जब वो ब्राह्मणिकल टेक्स्ट से मिलती नहीं थी, यानी कि वो ब्राह्मण्स के लिखे हुए जो लोग नॉर्म्स को फॉलो नहीं किया करते थे, जब हमने संस्कृत डॉक्यूमेंट्स पढ़े तो हमें पता चला कि उसमें उन लोगों को क्या लिखा गया था, उन लोगों को ऑड लिखा गया था। यानी कि वो लोग जो ब्राह्मण प्रैक्टिसेस, ब्राह्मण की जितने भी नॉर्म्स वगैरह थे उनको जो वो लोग फॉलो नहीं करते थे, तो उनको डॉक्यूमेंट्स में क्या लिखा गया था, ऑड और अनसिविलाइज, यानी कि वो ऑड है और वो कौन है, दे आर अनसिविलाइज्ड उसमें लिखा गया है। अब इसमें कौन लोग आते थे, for example these included forest dwellers, यानी कि फॉरेस्ट ड्वेलर्स को इसमें कंसिडर कर लिया जाता था। जो लोग हंटिंग और गैदरिंग करते थे वो ही उनका मेन सबसिस्टेंस रहता था। सबसिस्टेंस मतलब खान पान कैसे, उनका पूरा जुगाड़ कैसे होता था खाने पीने का, अर्निंग कैसे होती थी लिविंग के लिए, तो उनकी अर्निंग क्या थी लिविंग के लिए, हंटिंग एंड गैदरिंग, ठीक है। तो उनको ऑड अनसिविलाइज मेंशन किया गया था डॉक्यूमेंट्स के अंदर संस्कृत, ठीक है। कैटेगरीज सच एज निषद, मैंने आपको पहले भी बताया फॉरेस्ट ड्वेलर्स की कैटेगरी को निषद कहा जाता है, ये वन मार्कर है। एंड एकलव्य जो है इसी कैटेगरी को बिलोंग करते थे, ठीक है। Others who were viewed with the suspicion included population such as nomadic pastoralist.
वैसे तो पेस्ट्रोलिस्ट हमने पढ़ा, that pastoralist third one order में हमने पढ़ा था, वैश्याज में एग्रीकल्चर, पेस्ट्रोलिस्ट और ट्रेड लिखा हुआ था। बट जो नोमैडिक पेस्ट्रोलिस्ट, यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हो कि पेस्ट्रोलिस्ट तो भैया वैश्यास के लिए लिखा था, नोमैडिक, नोमैड मतलब होता है जो बंजारे होते हैं, जो एक दूसरे से दूसरी जगह पे मूव करते रहते हैं, या आप उसमें कह सकते हो, अ, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स आप इसमें मान सकते हो। तो जो सेटल्ड एग्रीकल्चर नहीं होता ना जिनके पास में, उनको भी और अनसिविलाइज माना जाता था। इवन समटाइम्स जो लोग नॉन संस्कृत लैंग्वेजेस बोला करते थे, they were labelled as mlecchas and they were look down upon. जैसे कि शाका रूलर्स का मैंने बताया, उनको मेलेच बोला जाता था, आउटसाइडर बोला जाता था, बारबेरियंस भी बोला जाता था उनको, because they वर आउटसाइडर्स ऐसा कहा जाता था। तो मेलेच, जो अगर आपको प्रोनाउंसिएशन सही पता हो तो आप सही से प्रोनाउंस करना, मेलेच, ठीक है। जो लोग नॉन संस्कृत लैंग्वेज भी बोलते थे उनको मेलेच बोला जाता है, they were look down upon.
दे ठीक है उनको।
और साथ ही के साथ में अभी हमारे को ये भी पता चलता है दैट, uh, महाभारत में भी काफ़ी सारी ऐसी स्टोरीज है जिससे हमें ये सब के बारे में पता चलता है। जैसे हमें एकलव्य की स्टोरी के बारे में पता है दैट उन्होंने किस तरीके से जो है पूरा का पूरा सीखा, सीखा था उन्होंने, एंड then उन्होंने द्रोणाचार्य को जो है अपना उन्होंने गुरु माना था, तो उनको वो अपना थंब भी जो है एज अ गुरु दक्षिणा देते थे। तो उसमें जैसे हमें दिखाया गया था दैट वो निषद है, तो भ-, महाभारत के थ्रू हमें काफ़ी सारी अपने उस समय की सोशल रियलिटीज़ के बारे में जानने को पता चलता है, ठीक है। अब जो है आपको नेक्स्ट बताया गया है बियॉन्ड द फोर वर्णास।
तो अब यहाँ
ब्राह्मण्स ने कुछ लोगों को कंसिडर करा था आउटसाइड द सिस्टम। तो मैं आपको पूरा एनसीईआरटी के हिसाब से बताती हूँ क्या हमें हमारी एनसीईआरटी में बताया गया है। तो ब्राह्मण्स ने कुछ लोगों को कंसिडर करा था आउटसाइड द सिस्टम, और इसने हमारा जो सोशल डिवाइड था उसको बहुत शार्प कर दिया था। सोसाइटी में डिवीजन तो था ही, ब्राह्मण क्षत्रिय और वैश्य शूद्रा, बट इस चीज़ ने जो है हमारे सोशल डिवीजन को बहुत ज़्यादा शार्प कर दिया था। When certain section of the society को कैटेगराइज करा गया था, कुछ एक्टिविटीज़ हुआ करती थी जो प्योर होती थी और कुछ एक्टिविटीज़ होती थी जो इम्प्योर होती थी या पॉल्यूटेड होती थी।
क्योंकि
जैसे कि प्योर एक्टिविटीज़ में ब्राह्मण्स के द्वारा में बताया गया, जैसे जो रिचुअल्स परफॉर्म करने होते हैं, जो मेनली ब्राह्मण्स की ड्यूटी थी, जो रिचुअल्स परफॉर्म करने हैं, सेक्रीफाइसेस परफॉर्म करने हैं, वो जो ड्यूटीज़ होती हैं वो प्योर होती हैं। और जो पॉल्यूटेड चीज़ें होती हैं या इम्प्योर कहो, उनमें क्या आती थी, जैसे कि यहाँ पे आपको बता रखा है सम एक्टिविटीज़ वर कंसिडर्ड पॉल्यूटिंग, कुछ एक्टिविटीज़ को पॉल्यूटिंग बोला जाता था। फॉर एग्जांपल हैंडलिंग कॉर्प्सेस, यानी कि जो डेड बॉडीज़ को हैंडल करते हैं एंड डेड एनिमल्स को जो लोग हैंडल करते हैं वो पॉल्यूटिंग वर्क कर रहे थे, and these activities were considered polluting. तो जो ये जो एक्टिविटीज़ जो लोग परफॉर्म करते थे इनको एक पर्टिकुलर नाम भी दिया गया था and they were known as Chandals, ठीक है।
लोग
तो they were bottom of the hierarchy of our वर्ण, ठीक है। तो चारों वर्ण के बाद हमारे आते थे चांडाल्स, ठीक है। और मनुस्मृति में चांडाल्स के लिए प्रॉपर ड्यूटीज़ लिखी गई हैं, प्रॉपर एक्टिविटीज़ लिखी गई है जो जो चांडाल्स को जो है प्रैक्टिस करनी होती थी। और यहाँ पे गिवन है देखो एनसीईआरटी में, they are touch in some cases even seeing them was regarded polluting by those who claim to be at the top of the social order, ठीक है।
टॉप ऑफ
अब चांडाल्स भी कहा जाता था, तो ये जो ग्रुप होता था they were performing these duties हैंडलिंग कॉप्सेस, ये जो पूरा कैटेगरी थी इनको बोला जाता था चांडाल्स।
इनकी वाली जो
और मनुस्मृति में हमारी चांडाल्स की ड्यूटीज़ गिवन है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम के लिए, आपको सारी ड्यूटीज़ लिखने को आ सकती है चांडाल्स के लिए अकॉर्डिंग टू मनुस्मृति। तो ये मैंने बहुत कॉम्पैक्ट फॉर्म में लिख दिया है, एनसीईआरटी में बहुत बड़े पैराग्राफ में लिखा है। पहला, they had to live outside the villages, तो चांडाल्स को जो है विलेज के बाहर रहना होता था। They had to use discarded utensils, यानी कि जो यूटेंसिल डिस्कार्ड हो चुके होते थे, जो लोग यूज़ ऑलरेडी कर चुके हैं, जो ख़राब हो चुके हैं, वो यूटेंसिल वो लोग यूज़ करते थे। वो वैसे ही कपड़े पहनते थे, यानी कि वो न्यू क्लोथ्स नहीं पहनते थे, यूज़ करे हुए क्लोथ्स पहनते थे। और बेसिकली डेड, डेड लोग जो होते हैं ना, जो जिनकी मृत्यु हो जाती है, उनके कपड़े वो पहना करते थे, उनके ऑर्नामेंट्स वो पहना करते थे। और नहीं नहीं ऑर्नामेंट्स वो पहना करते थे आयरन के, ठीक है। तो ऑर्नामेंट्स कौन से अलाउड थे सिर्फ और सिर्फ उनको पहनने, आयरन के, लोहे के बने हुए जो पूरे जेवर वगैरह थे वो पहनते थे। They could not walk in villages and cities and night, रात को वो जो है विलेज और सिटीज़ में एंटर नहीं कर सकते थे। एंड उनको जो बॉडीज़ होती थी उनको डिस्पोज करना होता था उनके जिनके कोई रिलेटिव्स नहीं होते थे। सपोज करो किसी की डेथ है और उनका कोई, अ, किनफोक नहीं, कोई रिलेटिव नहीं है, तो उनको जो है चांडाल्स की ड्यूटी थी उनको डिस्पोज करना। और एग्जीक्यूशनर, एग्जीक्यूशनर मतलब जैसे किसी को, जैसे पुराने ज़मानों में दिखाते हैं ना कि किसी को जब मार दिया जाता है, जब उनको सज़ा मिलती है कि हाँ होते थे, यानी कि जब मृत्यु दंड मिलता था तो जो लोगों को मारा जाता था, जो मारते थे तो एग्जीक्यूशनर कौन होते थे, चांडाल्स होते थे।
इसको।
अब दो चाइनीज़ ट्रैवलर्स ने भी हमारे यहाँ पे जो है चांडाल्स को देखा था और उन्होंने कुछ बताया है। अब चाइनीज़ ट्रैवलर वाली बात हमें कहाँ से पता चली, बुद्धिस्ट टेक्स्ट से। तो बुद्धिस्ट डॉक्यूमेंट जो है, अब यहाँ पे आप देखो भाई स्कॉलर्स को कितना काम करना होता होगा, आप खुद सोचो कि उन्होंने बुद्धिस्ट टेक्स्ट को पढ़ा होगा बहुत ज़्यादा, और वहाँ पे कहीं उन्हें चांडाल्स के बारे में पता चला तो उन्होंने उसको बताया कि अच्छा चांडाल्स के साथ ऐसा हुआ करता था। तो हमें पता चला है दो चाइनीज़ ट्रैवलर के बारे में फ्रॉम द बुद्धिस्ट, टेक्स्ट में से कि एक बुद्धिस्ट मॉन्क थे वो, और वो एक चाइनीज़ थे, और वो ट्रैवल करके आए थे इंडिया। कब आए थे? पाँच सेंचुरी सीई में आए थे, और उनका नाम था फाजियान। ये बोर्ड एग्जाम का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एमसीक्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नाम था इनका फाजियान, ठीक है। अब इन्होंने बताया अनटचेबल्स के बारे में दैट उनको ना क्लैपर्स पहनने होते थे जब भी वो स्ट्रीट में आए। समझो आप गले में कुछ पहनना है जिसमें से आवाज़ आए, ऐसे घंटी टाइप आप समझ लो, वट एवर क्लैपर टाइप पहनने होते थे कि जब वो आए तो शहर में सड़कों पे पता चल जाए लोगों को कि वो आ रहे हैं, क्योंकि कई जगहों पे उनका, उनको देखना भी पॉल्यूटेड माना जाता था, तो लोग हट जाएं, लोग उनको ना देखें, तो उन्हें पहले चेतावनी देनी होगी या उन्हें बताना होगा कि वी आर एंटरिंग, ठीक है। एक और चाइनीज़ पिलग्रिम थे, उनका नाम था जुआन जैंग, ठीक है। ये आए सेवन सेंचुरी सीई में। इन्होंने ऑब्जर्व करा था एग्जीक्यूशनर्स को एंड स्केवेंजर्स को, यानी कि जो ये लोग हुआ करते थे इनको आउटसाइड द विलेज रहने के लिए या आउटसाइड द सिटी रहने के लिए फोर्स करा जाता था, ठीक है। और यही चीज़ हमने ब्राह्मणिकल टेक्स्ट में भी जब पढ़ा तो ये चीज़ हमें कंफर्म हुई थी दैट जितने भी चांडाल्स होते थे उनको जो है सिटी के बाहर ही रहना होता था। अब इस चीज़ को ना पढ़ा गया कि क्या जो चांडाल्स होते थे, क्या जो इन जो लोग इन एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करते थे, क्या वो इस लाइफ ऑफ डिग्रेडेशन को एक्सेप्ट करते थे जो शास्त्र में लिखी गई थी।
तो येस समटाइम्स हमारे को दिखा है दैट येस जो लोग जो है इन सब प्रैक्टिसेस को परफॉर्म करते थे, वो जो कुछ भी उनको कहा गया था करने के लिए वो करते भी थे और वो इस चीज़ में बिलीव करते थे they accepted it but occasionally हमारे पास ये हिंट्स भी है कि कई बार सोशल रियलिटीज़ डिफरेंट होती थी। मे भी कुछ जगह ऐसी हो जहाँ पे प्रैक्टिस नहीं होता हो तो सब कुछ तो वैसे ऐसे इतिहास का हमें नहीं पता चल सकता है ना। तो यहाँ पे बता रखा है क्वेश्चन ये पुटअप हुआ कि जो ये बताया गया चांडाल्स के लिए that you have to live like this तो क्या वो उसको फॉलो करते थे? क्या उन्होंने ऐसी लाइफ को एक्सेप्ट किया? तो येस काफ़ी जगहों पे था, जहाँ तक हमने डॉक्यूमेंट्स को पढ़ा है बट हो सकता है काफ़ी जगह पे नहीं भी हो, उसकी हमें जानकारी नहीं है। तो ये चाइनीज़ ट्रैवलर का अब याद रखना। अब आता है हमारा ये टॉपिक में काफ़ी हमारे को चीज़ें जानने को मिलेंगी beyond birth resources and status अब यहाँ पे हम जानेंगे लोगों की इनकम के बारे में ज़्यादातर और कैसे उस इनकम की वजह से सोसाइटी में डिवीज़न होता होगा। अब देखो जैसे हम पढ़ ही चुके हैं कि आ, कुछ लोगों को ट्रेड करना अलाउड था, कुछ लोगों को वॉर करना अलाउड, जैसे क्षत्रिय को वॉर करना अलाउड है, ब्राह्मण्स को क्या करना अलाउड, तो ऑक्यूपेशन तो सबके डिसाइडेड थे। अब जो जो ऑक्यूपेशन करेगा उसी से तो वो अर्न करेगा। तो अगर हम वर्ण के सिस्टम के हिसाब से ऑक्यूपेशन के देखेंगे तो ऑब्वियसली ब्राह्मण सबसे रिच होंगे और क्षत्रिय सबसे रिच हुआ करेंगे, उसके बाद वैश्य होंगे, उसके बाद शूद्र होंगे। तो अब हम जानेंगे कि इस वजह से रिसोर्सेज को कैसे डिवाइड किया था। जैसे हमने वुमेन का पढ़ा कि वुमेन को प्रॉपर्टी रिसोर्सेज अलाउड नहीं थी अपने पास रखना, तो ऑब्वियसली वो जेंडर के बीच में तो डिवाइड बन जाएगा ना, दैट मेल के पास प्रॉपर्टी थी एंड वुमेन के पास प्रॉपर्टी रिसोर्स एक्सेस नहीं थी। तो यहाँ पे आप सोसाइटी में अमीरी गरीबी का और कैसे किसी पे पैसा ज़्यादा था किस पे पैसा नहीं होता था, ये सब चीज़ों का डिफरेंस हम इस वाले टॉपिक से समझेंगे, ठीक है। और ये भी आप पढ़ चुके हो कि अपने किंगडम वाले चैप्टर में कि स्लेव्स भी हुआ करते थे, लैंडलेस एग्रीकल्चर लेबर भी होते थे और लैंड होल्डर्स भी होते थे। तो ये सब सिस्टम अब आप यहाँ पढ़ने वाले हो, ठीक है। ओके, तो अब आते हैं हम अपने टॉपिक 4.1 पे, जेंडर एक्सेस टू प्रॉपर्टी। तो मनुस्मृति के अकॉर्डिंग जो पेटर्नल एस्टेट है, जो पूरी की पूरी एस्टेट होती है, वो इक्वली डिवाइड करनी होती थी सन के, सन को मिलेगी और स्पेशल शेयर होता था एल्डेस्ट का। तो मैंने चैप्टर की शुरुआत में ही तुम्हें बता दिया था कि जो फादर की एस्टेट है, पेटर्नल एस्टेट जितनी भी होती थी, उसका बंटवारा होता था बेटों के बीच में और जो बड़ा बेटा होता था उनको स्पेशल शेयर मिलता था। अब वुमेन की बात करें तो नहीं, वुमेन का कोई क्लेम नहीं था पूरी की पूरी रिसोर्सेज के ऊपर। वुमेन को सिर्फ और सिर्फ अलाउड था। वुमेन पे क्या रिसोर्स होगी फिर, क्या उनके पास कुछ भी नहीं होगा रिसोर्स कहने के लिए अपना? नहीं, वुमेन को अलाउड होता था गिफ्ट्स रखना अपने पास में, वही उनकी वेल्थ मानी जाती थी और वो गिफ्ट्स उन्हें कब मिलते थे, उनकी शादी के समय पे, ठीक है। तो पूरा एक हमारे को बताया गया कि वुमेन कौन कौन से रिसोर्सेज रख सकती है, जब उनका भाई उन्हें कुछ गिफ्ट करे, जब उनके फादर उन्हें कुछ गिफ्ट करे, जब उनके हस्बैंड उन्हें कुछ गिफ्ट करे, तो वो उनकी रिसोर्सेज मिलती थी, ठीक है। अब जो वुमेन की जितनी वेल्थ होती है, जैसे एक लेडी है उनके पास जितनी भी वेल्थ है, सपोज करो उनको कोई चीज़ वेल्थ गिफ्ट में मिली है, सपोज करो कोई बहुत महंगा कोई जेवर मिला है या कोई लैंड उनको गिफ्ट में मिला है, तो उनकी जितनी भी अपनी रिसोर्सेज होती थी वो उनके बच्चों को मिलती थी बाद में, उस पर उनके हस्बैंड का कोई हक नहीं होता था। तो आप समझे, जैसे कि जो मदर जो है, तो मदर के पास जितनी अपनी रिसोर्सेज हैं जो उनको अपने फादर से मिली हो या उनके भाई से गिफ्ट में मिली हो, किसी से मतलब किसी से भी नहीं, फादर से या भाई से मिली हो, वो उस पर हक उनका किसका होगा, उनके बच्चों का होगा, हस्बैंड का नहीं होगा। तो सपोज करो अगर मदर की डेथ हो गई तो उसके बाद में जो मदर की जितनी भी प्रॉपर्टी या रिसोर्सेज उनके पास अपनी थी वो किसकी हो जाएंगी, उनके बच्चों की होगी, उनके हस्बैंड की नहीं होगी। तो ये बात गिवन है, wealth could be inherited by children without the husband having any claim on it. तो वो बच्चे जो होते हैं अपनी मदर की जितनी भी वेल्थ है उस पर क्लेम कर सकते हैं। बट अगेन मनुस्मृति में वुमेन को वार्न भी करा गया था, होर्ड, होर्ड मतलब आप समझ सकते हो कि जब्त करना अपने पास में, ज़बरदस्ती अपने पास में रखना अपनी प्रॉपर्टी, इवन अपने वैल्यूएबल्स भी विदाउट द हस्बैंड्स परमिशन, यानी कि हस्बैंड की परमिशन के बिना इवन अपनी रिसोर्सेज भी अपने पास होल्ड करके रखना, वुमेन को कहा गया था कि ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा वो उनके पास अपनी रिसोर्सेज होती थी जो कुछ उन्हें गिफ्ट से मिले, बट अगर कोई ऐसा सिनेरियो हो तो वो मनुस्मृति में लिखा हुआ था कि हस्बैंड की परमिशन के बिना ऐसे होल्ड नहीं करनी चाहिए। अब वेल्दी वुमेन के बारे में, एक के बारे में तो हमें सिर्फ बता रखा है हमारी history बुक के अंदर इस वाले, वो कौन थे, वटक्का की क्वीन प्रभावती गुप्ता। उनका हमने देखा, उनके पास लैंड था, उनके पास रिसोर्सेज थी, तो उनके पास क्यों थी वो मैं आपको बता चुकी हूँ, because he was the queen, ठीक है। अब जो है, जो एपिग्राफिस्ट होते हैं, यानी कि जो इंस्क्रिप्शंस को पढ़ते हैं, जो टेक्सचुअल वगैरह सब चीज़ों को पढ़ते हैं, उन्होंने ये भी पता लगाया कि जो अपर क्लास वुमेन होती थी, यानी कि राजघराने की वुमेन हो गई और जो अमीर लोगों की वाइफ्स होती थी, ठीक है, यानी कि अमीर अमीर जो लैंड होल्डर्स हो गए, इनके यहाँ पे तो जो है वुमेन के पास अपनी प्रॉपर्टी भी होती थी, अपनी कैटल होती थी, रिसोर्सेज अपने हुआ करते थे इनके पास में। एंड मनी जितना होता था, जो पैसा होता था, वो जो है घर के जो मेल होते थे, मेन होते थे, वही कंट्रोल करते। तो सपोज करो एक लेडी है, उनके पास हो सकता है अपनी कैटल हो, उनके पास अपना लैंड हो, बट सारा पैसा कंट्रोल किसके होता था, आदमी के हाथ में, यानी कि जो मेन होता था उनके हाथ में। एंड इस सब के वजह से मेन एंड वुमेन के बीच में डिफरेंसेस ज़रूर था, और वो डिफरेंस किसकी वजह से हुआ, एक्सेस टू रिसोर्सेज, क्योंकि वुमेन को अलाउड ही नहीं था रिसोर्स को एक्सेस करना, जो अपना रिसोर्स भी था वो हस्बैंड की परमिशन के बिना वो अपने पास होल्ड करके नहीं रख सकती थी। तो ऑब्वियसली जेंडर के बीच में डिफरेंसेस क्रिएट हुए because of this access to property. अब हम पढ़ेंगे वर्ण and the access to property. तो वर्ण and the access to property में भी आप सही पढ़ोगे, जब ऑक्यूपेशंस ही जो है फिक्स्ड है तो ऑब्वियसली डिफरेंसेस तो होंगे ही, तो ये आप इससे समझोगे। तो ब्राह्मण टेक्स्ट के अकॉर्डिंग जो है प्रॉपर्टी का पूरा का पूरा हमें बता रखा है कि किसने क्या वर्क परफॉर्म करना है। जैसे कि जो शूद्रास थे उनका क्या था, उनको सिर्फ ये अलाउड था कि बाकी तीन वर्ण जो उनको उन्हें सर्व करना है। तो अगर हम उसके हिसाब से चलेंगे तो वेल्दिएस्ट मैन कौन होंगे, ब्राह्मण्स होंगे, क्षत्रिय होंगे, फिर वैश्याज आएंगे और शूद्राज आएंगे। ऑब्वियसली यही सिस्टम को फॉलो करा जाएगा। ऑब्वियसली सोशल डिवीजन, पैसों का मतलब कि अमीरी गरीबी का फ़र्क उसी के बेसिस पे होगा अगर वर्ण सिस्टम के हिसाब से देखें तो। क्या सच्ची में इस चीज़ों को फॉलो करा जाता था, ये हम जानेंगे इस टॉपिक में कि क्या जो लिखा हुआ था तो क्या उस सच्ची सच्चाई सोशल रियलिटी उस ज़माने में ऐसी थी या नहीं थी, ठीक है।
तो यस हमारी जो सोशल रियलिटी थी उस ज़माने में ऐसी ही हुआ करती थी। जैसे हमने टेक्सचुअल ट्रेडिशन पढ़ा कि भाई किंग जो होते थे, यानी कि जो राजा होते थे, वो बहुत ज़्यादा जनरली अमीर होते थे। हमने बहुत सारे अमीर अमीर ब्राह्मण्स के बारे में भी पढ़ा है। कुछ केसेस होते थे जहाँ पे ओकेजनली लिखा है, यहाँ पे ओकेजनल डिस्क्रिप्शन है जहाँ पे पुअर ब्राह्मण्स के बारे में भी हमने पढ़ा है, ठीक है।
ओके गाइस तो अब जो है आपने
आपने वर्ण सिस्टम के हिसाब से ये डिफरेंसेस रहेंगे, ये आप समझ चुके हो। धीरे धीरे इसकी क्रिटिक्स आने शुरू होते हैं, जैसे कि बुद्धिज़्म। बुद्धिज़्म टेक्स्ट के में हमने पढ़ा कि वहाँ पे इस चीज़ को काफ़ी बार क्रिटिसाइज़ किया गया और वहाँ पे ये बताया गया कि जो डिफरेंसेस है सोसाइटी में ऑब्वियसली होते हैं, यानी कि अमीरी गरीबी का फ़र्क होगा अलग अलग डिफरेंसेस ऑब्वियसली सोसाइटी में होंगे, बट वो डिफरेंसेस नेचुरल नहीं होते और इनफ्लेक्सिबल नहीं होते, यानी कि ऐसा नहीं है कि कभी चेंज ही नहीं होनेंगे। एंड बुद्धिज़्म में ये भी कहा जाता है they also rejected the idea that जो एक इंसान का स्टेटस है वो बाय बर्थ होता है, यानी कि जैसे वन सिस्टम के हिसाब से गिवन है दैट आप जहाँ जिस सिस्टम में आप बॉर्न हुए हो वैसे ही आपकी पूरी लाइफ चलेगी। इस चीज़ को रिजेक्ट करा जाता है in Buddhism that by birth जो है पूरा का पूरा स्टेटस जो है वो चलता है। नहीं, इस चीज़ को रिजेक्ट करा गया है। आगे उसके बारे में अभी आप पढ़ोगे टॉपिक नंबर फोर में, फोर फाइव के अंदर, बट पहले आप इसको पढ़ो four point three and alternative social scenario sharing wealth. ये एक ऑल्टरनेटिव सिनेरियो, ऑल्टरनेटिव मतलब था कि एक अलग सी चीज़ है यहाँ पे शेयरिंग ऑफ वेल्थ, यानी कि अपनी वेल्थ, अपने पैसे को शेयर करना। यहाँ पे हमारे को तमिल रीजन के बारे में एग्जांपल दिया गया है दैट हमारी history में काफ़ी ऐसे भी केसेस है कि वो लोग जो अपने जो बहुत पैसे हो गए, बहुत अमीर हो गए, वो लोग अगर सिर्फ अपना पैसा अपने पास रखते हैं ना, यानी कि बहुत लालची टाइप हो जाते हैं, बहुत कंजूस टाइप हो जाते हैं, अपनी वेल्थ को शेयर नहीं करते। सपोज करो कोई ऐसे चीफ हो जो सारे अपने पैसे को अपने पास रख रहे हैं और शेयर नहीं कर रहे हैं अपनी सोसाइटी में, अपने प्रजा में, तो उनको डिस्पाइस करा जाता था, यानी कि उनसे लोग खुश नहीं होते थे, उनको लोग हेट किया करते थे। और वो राजा, वो किंग जो अपने पैसे को, जितनी भी उनकी पूरा का पूरा ट्रेजर होता था उसको शेयर करा करते थे, सोसाइटी के भले के लिए यूज़ करते थे, उनको बहुत ज़्यादा प्रेस करा जाता था और उनकी प्रेस में अलग अलग प्रशस्ति लिखी जाती थी, पोएम्स लिखी जाती थी। ये सब एग्जाम्पल हमें मिला है एंशिएंट तमिलकम से। तो एंशिएंट तमिलकम में मैंने आपको बताया चीफडम्स हुआ करते थे। कब बताया था? चैप्टर टू में बताया था। चीफडम्स होते थे, जैसे कि चेरास, पांड्यास, चोलास, ये क्या थे? ये चीफडम थे। तो चीफडम में मैंने आपको बताया था कि जो चीफ होता था वो कई बार ऐसा नहीं है कि नेचुरली होते थे, कई बार अपने आप भी जो है चीफ जो केपेबल होते थे वो बनते थे। तो चीफ्स के लिए इंपॉर्टेंट था कि वो अपनी वेल्थ को शेयर करा करें, जो नहीं करते थे उनको हेट करा जाता था।
हम टेक्स्ट
इससे हमें ये पता चला है कि हाँ, अमीरी गरीबी का फ़र्क वहाँ पर भी हुआ करता था, बट जो लोग अमीर होते थे उनको ऐसा कहा जाता था दैट उनको अपनी रिसोर्सेज को शेयर करना चाहिए, और जो नहीं करते थे उन्हें डिस्पाइस करा जाता था। तो ये कॉन्सेप्ट था शेयरिंग ऑफ वेल्थ का। बात है टॉपिक नंबर फाइव। तो अब आते हैं हमारा next topic, topic number five, explaining social differences, a social contract.
गाइस पे।
तो यहाँ पे हम बुद्धिज्म की एक बिलीफ के बारे में पढ़ेंगे जो बुद्धिज्म में डेवलप हुई। वैसे ये सब चीज़ों को क्या बता रहा है, जो वन सिस्टम है, एवरीथिंग वाज बाय बर्थ। अब यहाँ पे बुद्धिज्म में एक नई बिलीफ निकल कर आती है और इसका नाम क्या रखा गया, सोशल कॉन्ट्रैक्ट। जब आप आगे अपनी ग्रेजुएशन करोगे उसमें आप सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के बारे में बहुत डिटेल में भी पढ़ने वाले हो। बहुत सारे बड़े बड़े फिलोसोफर्स ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के बारे में बताया है, तो तब पढ़ोगे तो आपको यहाँ से बहुत हेल्प मिलने वाली है, ठीक है। तो Buddhist develop alternative to understand social inequality. Social inequality guys, आज के समय में भी जब हम पॉलिटिकल साइंस पढ़ते हैं हम सोशल इनइक्वालिटी पढ़ते रहते हैं कि सोसाइटी में इनइक्वालिटी नहीं होनी चाहिए। इनइक्वालिटी सिर्फ caste के बेसिस पे नहीं, कलर के बेसिस पे, जेंडर के बेसिस पे, इकोनॉमी के बेसिस पे, यानी कि अमीरी गरीबी का फ़र्क, ये सब नहीं होना चाहिए। तो इस सबको एंड करने के लिए बुद्धिज़्म में एक जो है पर्टिकुलर हमने एक मिथ है उसमें इन द सुत पिताका। अब सुत पिताका क्या है अभी अगले वाले चैप्टर में हम पूरा पढ़ लेंगे, ठीक है। तो there is a myth of Sutta Pitaka. Originally इसमें क्या लिखा गया है, ये मिथ है एक सुत पिताका का, इसमें लिखा गया है कि ओरिजिनल यानी कि शुरुआत में, जैसे हमें पता नहीं ना दैट हम मतलब व्हाट वाज देयर, जैसे कभी कुछ लोग कहते थे वाज एडम ईव, कोई किसी में कोई बात है, कभी में कहीं बात है, तो ये कहा जाता है that originally human did not have evolve body forms, यानी कि शुरुआती समय में व्हेन बहुत बहुत अर्ली एजेस में ह्यूमन बींग्स के इवॉल्व बॉडी फॉर्म्स नहीं होते थे, सब लोग ना ही प्लांट्स के होते थे ना ही एनिमल्स के होते थे। अब इवॉल्व बॉडी फॉर्म्स का मतलब आप छोड़ो, आप नेक्स्ट लाइन पढ़ो, all living beings lived in a idyllic state of peace. ये जितने भी ह्यूमन बींग्स हुआ करते थे, जितने प्लांट एनिमल उस ज़माने में होते थे, वो आइडिलिक स्टेट में रहते थे। और आइडिलिक स्टेट मतलब होता था कि वो लालची बिल्कुल भी नहीं होते थे, जितना उनको ज़रूरत होती थी नेचर से फॉर ईच मील वो उतना एक्सेस करते थे नेचर से, एंड बस ऐसा कुछ लालच किसी में नहीं भरा हुआ था कि हाँ भाई कल के खाने का परसों के खाने का भी जमा कर लेते हैं, वी नीड दिस ऑल्सो, ये नहीं होता था। ईच मील के लिए whatever was required, idyllic state में पूरी के पूरा सोसाइटी रहा करती थी, चाहे वो आदमी हो, इंसान हो या कोई जानवर हो, चाहे वो प्लांट्स हो, ठीक है। अब धीरे धीरे क्या हुआ, वो आइडलिक स्टेट डिट्रॉइट होने लगती है, यानी कि वो धीरे धीरे वो आइडलिक स्टेट बेकार होने लगती है, लोग लालची होना शुरू हो जाते हैं, एंड ह्यूमन बीइंग धीरे धीरे ग्रीडी, विंडिटिव, डिसीटफुल, धोखेदार, बड़ी धोखेबाजी करने लगते हैं, सारे के सारे इंसान विंडिक्टिव हो जाते हैं, ग्रीडी, लालची टाइप के हो जाते हैं, वो आइडलिक स्टेट से बाहर आने लगते हैं। पहले क्या था, अच्छा फिर पहले पेड़ पे तोड़ के खा लिया, बस ठीक है एक बारी का काम हो गया, ये नहीं पचास के पचास फल तोड़ के घर ले गए अपने कि भाई दस दिन का खाना इकट्ठा कर लेते, नहीं, आइडलिक स्टेट जो ईच मील के लिए, धीरे धीरे लालच बढ़ गया। सपोज करो फिर पचास फल तोड़ के ले जाते होंगे कि भाई अपने खाना हो गया, बाकी वो बाहर में जाए पता फ़र्क नहीं पड़ता उनको क्या खाएंगे, धीरे धीरे ग्रीडी स्टेट जो है इमर्ज हो जाती है। फिर यहाँ पे बताया गया है, ये पूरा मैंने एनसीईआरटी का ही कोटेशन डाली और यहाँ वो व्हाट इफ का लिखा है तो ये वाला इमोजी लगाया है। फिर धीरे धीरे क्वेश्चन हुआ, तब जाके जो है यहाँ पे बताया गया है कि जब बहुत ग्रीडी हो गए, फिर लड़ाई होनी शुरू हो गई होगी, जब ये सब चीज़ें हुई तो सब ह्यूमंस ने मिलकर डिसाइड करा कि हम एक इंसान को ढूंढेंगे, उसको अपना लीडर टाइप बनाएंगे और वो जो है जस्टिस करेगा, वो जो है जब सिचुएशन होगी कि नहीं किसी को एंगर से डील करना है, वो एंगर से डील करेगा। और जब वो हमारे लिए ये ड्यूटी परफॉर्म करेगा कि वो जस्टिस टाइप का माहौल बना के रखे, वो सब चीज़ों को ठीक से करवाए, वो जो गलत इंसान है उसको पनिश करे, वो जब उन सब चीज़ों की ड्यूटी वो इंसान ले रहा है तो हम क्या करेंगे, अपने शेयर में से रोज़ राइस जितना हमारा शेयर होता है उसमें से कुछ पार्ट उसको दिया करेंगे, क्योंकि वो हमारे लिए ड्यूटी परफॉर्म कर रहा है। और इस तरीके से Kinship यानी कि राजा का सिस्टम निकल के आया। तो यहाँ बुद्धिस्ट टेक्स्ट के अकॉर्डिंग, डॉक्यूमेंट्स के अकॉर्डिंग क्या बताया गया है कि जो Kinship है यानी कि राजा होना क्या है, वो ह्यूमन इंस्टीट्यूशन है, यानी कि इंसानों ने अपने आप अपना राजा घोषित करा था। बेसिकली मतलब ये है, बाय बर्थ नहीं है। धर्मशास्त्र में वन ऑर्डर में क्या है दैट जो क्षत्रिय हैं वो राजा बनेंगे, वो राजा बने, ठीक है। बट इस बुद्धिस्ट टेक्स्ट के अकॉर्डिंग, बुद्धिज्म में सोशल कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग इस वाले क्या है दैट जो इंस्टीट्यूशन ऑफ Kinship है यानी कि जो राजघराने है, जो किंगडम है, जो इंसान किंग बनेगा, जो बहुत पहले ज़मानों से, वो डिवाइन ओरिजिन नहीं था, वो बाय बर्थ नहीं था, वो लोगों ने खुद मिलकर चूज़ करा था। जब ऐसे आइडियलिक स्टेट टूट गई, जब लोग लालच से भर गए, तब एक लीडर को चूज़ करा गया। ये देखो आप यहाँ पे लीडर नहीं गिवन है या कुछ और गिवन है, मतलब बहुत डिफिकल्ट लैंग्वेज में गिवन है, मैं आपको बता रही हूँ। लीडर को चूज़ करा गया एंड वो बैनिश करेगा, बैनिश मतलब पनिश करेगा जो इंसान गलत कर रहा है, जस्टिस करेगा वो इंसान, and we will give him in return a portion of the rice, और हम उसे अपना राइस का पोर्शन देंगे एंड उसको हम खुद चूज़ करेंगे। और उस इंसान को क्या बोला जाएगा, लीडर नहीं, महासमत्ता, ठीक है। तो वो उसको क्या बोलेंगे, महासमत्ता, द ग्रेट इलेक्ट। और यहाँ से Kinship यानी कि राजाओं का बनना शुरू हुआ। तो अकॉर्डिंग टू बुद्धिस्ट टेक्स्ट क्या है Kinship, क्या है, एक ह्यूमन इंस्टीट्यूशन है। और ये, ये इम्प्लाई करता है कि जब जो ये Kinship है ये ह्यूमन इंस्टीट्यूशन है, ह्यूमंस ने अपनी मर्जी से राजा को घोषित करा, महासमत्ता बनाए, तो आगे चल के वो इस Kinship के सिस्टम में अपनी मर्जी से जैसे जैसे सिचुएशन चेंज हो चेंजेस भी ला सकते हैं, क्योंकि तब लालच भरा सिचुएशन में वो चेंज लेकर आए और उन्होंने एक महासमत्ता कोशिश करा। तो जब धीरे धीरे वो महासमत्ता भी अगर ठीक से वर्क नहीं करेंगे तो ये, ये इम्प्लाई करता है कि इंसान उस चीज़ को भी चेंज कर सकता है। According to this institution of Kinship human choice थी, और जो वो राइस दे रहे हैं ये एक टाइप का टैक्स, जैसे राजाओं को टैक्स भरा जाता था ना, वो हो गया उनका, अ, जो वो सर्विसेज रेंडर कर रहे हैं उसके लिए उनका फॉर्म ऑफ पेमेंट, ठीक है। तो ये, ये रिवील करता है दैट जो Kinship है वो एक ह्यूमन एजेंसी है, और इसका मतलब ये भी अब ह्यूमन ने बनाई है तो ह्यूमन इन फ्यूचर उसको चेंज भी कर सकते हैं। तो this is according to Buddhist view. और ये हो गया सोशल कॉन्ट्रैक्ट। अभी जब आप ग्रेजुएशन कर रहे होंगे तब आप आगे बहुत कुछ पढ़ेंगे इससे रिलेटेड, तो अभी आपको इसका बेसिक कुछ थोड़ा सा पता चल चुका है। अब आते हैं हम अपने टॉपिक नंबर 6 पे। अब आप सोशल रियलिटीज़ के बारे में गाइस सब कुछ जान चुके हो, अब यहाँ पे आपका मतलब चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। अब हम वापस चलेंगे, वो क्रिटिकल एडिशन ऑफ महाभारत जो है ना, अब वो यहाँ पे कंटिन्यू हो रहा है। जैसे सेकंड चैप्टर में प्रिंसिप पियादसी से शुरू करके एंड के दो टॉपिक में प्रिंसिप पियादसी ही पढ़ा था। अब यहाँ पे भी महाभारत से शुरू करा था क्रिटिकल एडिशन, यहाँ आप क्रिटिकल एडिशन और महाभारत के बारे में ही पढ़ोगे। जितनी भी सोशल रियलिटीज़ आपको जाननी थी वो आप जान चुके हो। बेसिकली सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, एक बार मैं आपको पूरा चैप्टर रिवाइज कर दूँ। पहले हमने फैमिलीज़ के बारे में पढ़ा और किनफोक कौन होते हैं और कहाँ पे किनफोक को किससे कंसिडर करा जाता है। फिर हमने गोत्र के बारे में पढ़ा, वन सिस्टम के बारे में पढ़ा, वन सिस्टम के ऑक्यूपेशंस के बारे में पढ़ा। फिर जो इस सब चीज़ों की वजह से जो है हमने जेंडर एक्सेस टू प्रॉपर्टी पढ़ा और जो जो सोसाइटी में डिफरेंसेस वन सिस्टम की वजह से क्रिएट हुए और जो लोग वन सिस्टम से बाहर थे यानी कि चांडाल्स के बारे में, ये सब आप पढ़ चुके हो। अब हम वापस आएंगे महाभारत के क्रिटिकल एडिशन कैसे बना था उसके ऊपर, ठीक है। तो चलो पढ़ते हैं हम अपना topic 6, handling text, historians and the Mahabharata. Historians consider several elements when they analyse text. तो बेसिकली महाभारत का क्रिटिकल एडिशन बनाया कैसे गया था ये आप इस टॉपिक में पढ़ने वाले हो। तो इसको मैंने आपके लिए जितना सिंपल हो सकता है वो किया है, सो that exam में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि कैसे महाभारत का टेक्स्ट पूरा कंपाइल हुआ होगा, क्या चीज़ें हिस्टोरियन ने दिमाग में उस समय पर रखी होगी जब वो अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स को, मैंने कहा था ना उन्होंने चेक करा था, कोई साउथ इंडिया से मिला, कोई नॉर्थ इंडिया से मिला, कोई संस्कृत लैंग्वेज में मिला, कोई किसी लैंग्वेज में मिला, वो सारे महाभारत के एडिशन लाए और फिर उन्होंने 13,000 पेजेस के क्रिटिकल एडिशन बनाई। तो यहाँ पे ये बता रहे हैं जब वो उन 13,000 पेजेस के क्रिटिकल एडिशन बना रहे थे तो क्या-क्या चीज़ों को वो कंसिडर करा करते थे। तो फर्स्ट चीज़ जो वो कंसिडर करा करते थे सारे के सारे हिस्टोरियन, इसको आप एक नोट्स अगर मेरे पढ़ोगे तो उसमें तो बहुत सिंपल मैंने लिख रखा है। फर्स्ट चीज़ जो हिस्टोरियन कंसिडर करते थे that is, आप इसके बराबर में ऐसे भी लिख सकते हो, लैंग्वेज। सबसे पहला कंसिडरेशन होता था कि वो पर्टिकुलर एडिशन कैसा है, क्या वो प्राकृत में लिखा है, क्या वो पाली में लिखा है, क्या वो तमिल में लिखा है या फिर वो संस्कृत में लिखा है, ठीक है। जिस भी भाषा में लिखा होता था वो देखते थे। और जितने भी संस्कृत वाले एडिशन थे या संस्कृत लैंग्वेज की अगर आप बात करो तो संस्कृत लैंग्वेज एक्सक्लूसिवली प्रीस्ट और एलाइट्स बोला करते थे, यानी कि ब्राह्मण एंड क्षत्रिय में सबसे ज़्यादा संस्कृत भाषा कॉमन थी, ठीक है। सबसे पहले क्या देखते हैं वो, अच्छा भैया कौन सी लैंग्वेज का है ये वाला एडिशन, ये वाला डॉक्यूमेंट, ठीक है। नेक्स्ट वो देखते हैं, और सिर्फ महाभारत के लिए नहीं, जब भी किसी भी डॉक्यूमेंट को सर्च करा जाता है तो यही चीज़ें देखी जाती है। Next kind of the text, यानी कि वो जो टेक्स्ट है उसमें क्या गिवन है, उसमें कोई मंत्रा गिवन है, यानी कि कोई मंत्र गिवन है, ये वो चैंट करे जाते होंगे रिचुअल्स के दौरान, ठीक है, या फिर कोई स्टोरीज है जो लोग एक दूसरे को सुनाया करते थे कि मंत्र है या स्टोरी है। तो महाभारत में आपको पता है there are many मंत्र वर्सेस स्टोरीज, तो उस चीज़ को देखा गया, ठीक है। नेक्स्ट वो फाइंड आउट करते हैं ऑथर कौन है, यानी कि वो पर्टिकुलर जो एडिशन है उसको लिखा किसने है। और नेक्स्ट वो क्या देखते हैं, इंटेंडेड ऑडियंस। नंबर फोर पे वो देखते हैं ऑडियंस कौन सी है, क्योंकि जब भी ऑथर कोई बुक लिखता है या कुछ भी चीज़ अगर वो लिखते हैं तो हमेशा वो अपने ऑडियंस का ध्यान में रखते हैं। जैसे भी लिखा गया तो उन्होंने सोचा कि हाँ ऑथर ने ऑडियंस को देखते हुए ही उसको लिखा होगा, सो दैट ऑडियंस का इंटरेस्ट बना रहा है।
कोई टेक्स्ट
ठीक है, नेक्स्ट जो है पॉसिबल डेट, कि किस डेट पे वो कंपाइल हुई होगी। अब सबकी एग्जैक्ट डेट तो नहीं पता चलती थी, तो पॉसिबल डेट मानी। Only after making these assessments, ये सारी असेसमेंट करने के बाद जो पांच मैंने आपको बताए हैं, they draw on the context of text. ठीक है, फिर वो आते थे कि अच्छा क्रिटिकल एडिशन में ये लिखेंगे, एंड देन जो है पर्टिकुलरली उन्होंने जो है महाभारत का क्रिटिकल एडिशन बनाया। और आप इमेजिन कर सकते हो this is a particularly difficult task as हमारी जो महाभारत है वो बहुत कॉम्प्लेक्स टेक्स्ट है और उसके इतने सारे वर्जन थे, तभी इस टास्क को परफॉर्म करने में 47 ईयर्स लगे। सिंपल, ये आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं 6.1 टॉपिक पे, लैंग्वेज एंड कंटेंट। महाभारत की लैंग्वेज एंड कंटेंट के बारे में इसमें हम जानने वाले हैं। अगर हम वर्जन्स ऑफ महाभारत की बात करें तो सबसे ज़्यादा संस्कृत वर्जन को कंसिडर किया गया है। ठीक है, जो संस्कृत महाभारत में यूज़ हुई है वैसे वो काफ़ी मतलब आपको आसान है या समझी जाने वाली है as compared than that of Vedas and Manusmriti. जो मनुस्मृति और वेदास में आ, संस्कृत लिखी गई है वो बहुत कॉम्प्लेक्स है और जो महाभारत में लिखी हुई है वो पर्टिकुलरली उससे सिंपलर है। हिस्टोरियंस यूजुअली क्लासीफाई करते हैं कंटेंट को, जो महाभारत का कंटेंट है संस्कृत वाले का हो या जिसका भी हो, जो दूसरी लैंग्वेजेस का भी हो, वो कंटेंट को क्लासीफाई कैसे करते हैं वो सबसे पहले वो ये देखते हैं। तो मैंने आपको बताया ना पहले लैंग्वेज देखेंगे, तो सबसे ज़्यादा कॉमन हमने संस्कृत वाली जो महाभारत है उसको कंसिडर करा। फिर कंटेंट में जैसे मैंने कहा था मंत्रास देखते हैं या स्टोरीज देखते हैं, तो अगर हम महाभारत की बात करें तो महाभारत में दो टाइप के कंटेंट थे, एक थे नैरेटिव, एक को नैरेटिव बोला गया था और दूसरे को बोला गया था डाइडेटिक। ठीक है, तो नैरेटिव और डाइडेटिक। नैरेटिव मतलब क्या होता है, design to teach people something specially a moral lesson. तो काफ़ी सारे ऐसे महाभारत के अंदर मतलब आप सोचो कि स्टोरीज थी, बातें लिखी गई थी जो नैरेटिव थी, ये एक सोशल मैसेज की तरह हुआ करते थे। और बहुत सारे ऐसे होते थे didactic, they were to teach people some moral lesson. तो अगर आप बहुत सारे मॉरल लेसन वाली बातें भी हमें महाभारत पढ़ के समझ में आती हैं। ठीक है, तो ये आप पढ़ सकते हो। महाभारत का टेक्स्ट दो पार्ट्स में डिवाइडेड था, नैरेटिव एंड डाइडेटिक।
तो महाभारत में दो टाइप के टेक्स्ट है, एक नैरेटिव है और दूसरा डाइडेटिक है।
अब हमें बता
नैरेटिव में वैसे तो स्टोरीज होंगी और डाइडेटिक में होगी सोशल मैसेजेस, बट ऐसा नहीं है कि ये एक वाटर टाइट कंपार्टमेंट की तरह था कि हाँ हमेशा नैरेटिव पार्ट में कोई सोशल मैसेज नहीं होगा। कभी कभी नैरेटिव पार्ट में स्टोरी में सोशल मैसेज आ जाते थे और डाइडेटिक पार्ट में जहाँ सोशल मैसेजेस होने चाहिए वहाँ पे स्टोरी फॉर्म में सोशल मैसेज दिया जाता था। एनसीईआरटी में ये बात बताई गई है, इसलिए मैंने आपको हाईलाइट करके बता दी है। अब हिस्टोरियंस ये मानते हैं दैट जो डाइडेटिक पोर्शन है यानी कि जो सोशल मैसेजेस वाला पोर्शन है ये बाद में ऐड ऑन करे गए होंगे। अब आते हैं हम इस बात पे जो
हिस्टोरियंस बहुत ज़्यादा डिस्कशन करते रहते हैं इस पर। तो जो महाभारत हमारा टेक्स्ट है इसको बोला जाता है इतिहास। और इतिहास मतलब क्या है, लिटरल मीनिंग इतिहास का क्या होता है, History को भी हम इतिहास कहते हैं। इतिहास मतलब होता है इतिहास मतलब दस इट वॉज, यानी कि ऐसा हुआ था। History को हम हिंदी में इतिहास क्यों कहते हैं कि हाँ ऐसा हुआ था, यही तो कहते हैं मैं बार बार History में, उस ज़माने में ऐसा हुआ था, उस ज़माने में ऐसा हुआ था, तभी हम History को क्या कहते हैं, इतिहास, ठीक है। Which is why it is translated as history. Was there a real war that was remembered in the epic? क्या जो एपिक है उसमें रियल वॉर हुआ था? वी आर नॉट श्योर, ऐसा कह रहे हैं ये हिस्टोरियंस। इनको जो है इन्होंने क्या कहा है that they are not sure that ये वॉर हुआ था या नहीं हुआ था।
तो was
There a real war that was remembered in the epic, we are not sure. ये गिवन है हमारी एनसीईआरटी में दैट सच्ची में वॉर था या नहीं, हिस्टोरियंस श्योर नहीं है, ठीक है। अब कुछ हिस्टोरियंस है कि हाँ सच्ची में कॉन्फ्लिक्ट था एंड ये ब-, चीज़ को ऐसे स्टोर करा गया होगा, बट कुछ ऐसे हिस्टोरियंस भी है जो कहते हैं इसका कोई कोरोबैटिव एविडेंस नहीं है। ये कोरोबैटिव एविडेंस क्या होता है एक बार खुद सर्च कर लेना आप, यानी कि एक पक्के प्रमाण नहीं है। कुछ हिस्टोरियंस ऐसे कहते हैं और कि इस बैटल की कोई पक्के प्रमाण नहीं है, तो ये कहना है हिस्टोरियंस का, ठीक है। चलो आगे पढ़ते हैं हम। ऑथर्स एंड डेट्स। अब बात आएगी हमारी हु रोट द टेक्स्ट, जो हमारा महाभारत का टेक्स्ट है एक्चुअली में हु रोट द टेक्स्ट, ठीक है। तो ओरिजिनल स्टोरी जो है वो कंपोज करी गई थी, ये हमें बता रखा है किसने कंपोज करी थी। Charioteers bard known as Sutas, who were generally accompanied by Kshatriya warriors to the battlefield and composed poems celebrating their victories and other achievement. तो यहाँ ये बताया गया है कि जो ओरिजिनल स्टोरी है वो लिखी होगी, अ, जो चैरियटर्स बार्ड होते हैं, जो सुताज होते हैं, जो उनके साथ रहते हैं ना, किंग के साथ में वॉर के दौरान रहते हैं, उन्होंने ये स्टोरी लिखी होगी सो दैट अगर राजा जीतते हैं तो उनकी विक्ट्री में वो सब कुछ रिकॉर्ड करा जाता है। दीज कंपोजिशन सर्कुलेटेड ओरली, और ये जो कॉम्पोजिशंस होती हैं ये ओरली बताई जाती हैं, यानी कि एक इंसान ने पूरा वॉर देखा है एंड देन वो जो कुछ भी हुआ, जो विक्ट्री हुई, वो ओरली सबको बताएंगे। From fifth century B C E Brahmans took over the story and began to commit it to writing. और फिर सिक्स सेंचुरी बी सी ई से इस स्टोरी को आगे ब्राह्मण्स ने लिखना शुरू करा, यानी कि पहले सर्कुलेशन में, अ, वर्बली रही कि एक से दूसरी जगह को सुनाई गई, फिर ब्राह्मण्स ने इसको रिटन फॉर्म में लिखना शुरू करा। This was the time when chiefdoms such as those of the Kurus and Panchals around whom the story and epic revolved. और ये वो समय था, मैं रीड क्यों कर रही हूँ एनसीईआरटी को, बिकॉज ये हमें एनसीईआरटी के हिसाब से जो गिवन है मैं वो आपको बता रही हूँ। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, ये लिखा गया है कि धीरे धीरे कुरु जो किंगडम है, जहाँ का पूरा महाभारत में कॉन्फ्लिक्ट दिखाया गया है पांडवाज एंड कौरवास के बीच में, ये पूरा का पूरा जो कुरु एंड पांचाल जो, अ, ये वाले जो किंगडम्स थे ये प्रॉस्पर होने लगते हैं इस समय के दौरान। तो इनको जब अपनी History के बारे में ये पूरी स्टोरीज एपिक्स जो रिवॉल्व हो रही थी, तो इन्होंने अपनी इस स्टोरी को रिटन फॉर्म में लिखवाया। It is possible that the upheavals that often accompanied the establishment of the states Where old social values were often replaced by new norms are reflected in some parts of the story. तो बेसिकली यही है, ये लोग ये कह रहे हैं कि पहले स्टोरी वर्बल फॉर्म में थी, फिर ब्राह्मण्स ने लिखा, और कब लिखा, जब चीफडम्स का जो है फिफ्थ सेंचुरी बीसी में जब कुरु जो किंगडम है वो जनपद बन गया था और वो काफ़ी प्रॉस्पर हो रहे थे, तो उन्होंने अपनी history को रिटर्न में लिखवाया। ये सब गिवन है आपकी बुक में। आगे बढ़ते हैं हम लास्ट टॉपिक पे, अ डायनामिक टेक्स्ट।
चलते हैं हम।
अब इसमें हमें ये बता रखा है दैट महाभारता जो है संस्कृत वर्जन के बाद स्टॉप नहीं हुई, over the years, over the centuries epic को अलग-अलग लैंग्वेजेस में लिखा गया। जैसे आपकी बुक में एक फ़ोटो गिवन है, वहाँ पे हमारे को जो महाभारता का पर्शियन ट्रांसलेशन है उसकी फ़ोटो गिवन है। तो इतने सारे लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट हुआ है हमारा एपिक महाभारता, ठीक है। तो over the centuries version of the Mahabharata अलग-अलग लैंग्वेजेस में लिखा गया, ट्रांसलेट हुआ है, और जो डायलॉग है बिटवीन पीपल, कम्युनिटीज़ और जो लैंग्वेज लिखी जाती है वो धीरे-धीरे बदलते रहते हैं। जब भी कोई लिखता है थोड़ा कुछ चेंजेस हो जाते हैं। Several stories that originated in specific region or circulated among certain people found their way into epic. तो जब अलग-अलग लोग लिखेंगे तो कुछ ना कुछ चेंजेस उसमें ऐड होते रहते हैं। At the same time central story तो हमेशा सेम ही रहती है, जो पूरी है कि पांडवास थे एंड कौरवास थे, वो स्टोरी पूरी सेम रहती है, बट उसको बताने का तरीका वो बिल्कुल अलग रहता है। एक जगह से दूसरी जगह में स्कल्पचर अलग हो जाता है, पेंटिंग अलग हो जाती है। समझो कि अलग-अलग एडिशंस हैं हमारे पास, बार-बार महाभारत को अलग-अलग लैंग्वेजेस में लिखा गया, तो जिस एरिया में, जिस रीजन में, जिस लैंग्वेज में लिखा जाता था, तो वो लोगों का उसको बोलने का तरीका, बताने का तरीका, डायलॉग्स जो होते थे उनके, वो अपने हिसाब से, उस रीजन के हिसाब से हो जाते थे। और ये जो है they also provided themes for a wide ranges of performing arts, play, dances and other kinds of narration. Plus हमारा जो महाभारत का टेक्स्ट है इसके ऊपर बहुत सारे प्लेस बनते हैं, ये थीम बनता है बहुत सारे प्लेस के लिए, डांस के लिए and other kinds of narration. जैसे आप आज के ज़माने में देखते हो दैट महाभारत के ऊपर हमारे बहुत सारे जो है हमने टीवी पे सीरियल्स देखे और वहाँ से हमें मतलब कि ऑब्वियसली वहाँ पे वो वहाँ पे कुछ एड ऑन्स भी होते हैं, बट काफ़ी कुछ जानने को भी मिलता है। तो महाभारत थीम की तरह भी डायनामिक टेक्स्ट क्यों लगता है कि ये कोई बस एक टेक्स्ट नहीं है जिससे हमें हमारे इतिहास के बारे में पता चले, नहीं, आज के समय में भी महाभारत को अलग-अलग लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट करा जाता है। इतना कुछ हमें history के बारे में हमारे महाभारत से पता चलता है। महाभारत को जो है हमारे, अ, जैसे वहाँ पे स्कल्पचर्स के लिए यूज़ करा जाता है, जैसे कि कुछ स्कल्पचर चीज़ उसमें बता रखी है उसको आर्ट फॉर्म में यूज़ करा जाएगा, और थीम की तरह भी यूज़ हो रहा है हमारा महाभारत का टेक्स्ट अलग-अलग डांसेस के लिए, अलग-अलग प्लेस के लिए। कई ऐसी जगहें होती है जहाँ पे महाभारत को इन अ प्ले फॉर्म इनैक्ट करा जाता है। तो ये एस महाभारत डायनामिक टेक्स्ट इसलिए क्योंकि ये, अ, प्ले फॉर्म में भी अलग-अलग फॉर्म के लिए थीम देता है। तो विद दिस ये टॉपिक कंप्लीट है। लास्ट टू टॉपिक से जिस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं उसकी भी टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ में वो सब कंप्लीट करा दूंगी। तो ये देख सकते हो आप फिगर 3.4, ये बैटल सीन है अर्लीस्ट स्कल्पचर डिस्क्रिप्शन है ये महाभारत का। ये देखो, ये टेराकोटा स्कल्पचर बना हुआ है, यानी कि जो महाभारत एपिक में बताया गया है उसके धीरे धीरे स्कल्पचर बनने भी शुरू होते हैं। तो ये डायनामिक है कि लोगों ने सुना एंड then लोगों ने उसके जैसे स्कल्पचर बनाए, ठीक है। ये टेराकोटा स्कल्पचर है ऑफ अ टेंपल में है ये एक वॉल की, कहाँ पे है ये अच्छे उत्तर प्रदेश देख सकते हो ये कौन सा सीन डिपिक्ट हो रहा है इसमें, यहाँ पे आप देख सकते हो ये प्रॉपर जो है वॉर टाइम का ही सीन इसमें डिपिक्ट हो रहा है, ठीक है।
तो ये आप देख
तो ये अलग-अलग हमारे पास कल्चर्स हैं। वैसे हमारी एनसीईआरटी में इतनी इमेजेस नहीं दी गई होती हैं, बट फिर भी अगर ऐड हो तो और अच्छी बात है। तो बहुत सारे हमारे पास कल्चर्स हैं अलग-अलग, जो अलग-अलग टेम्पल की वॉल्स हैं वहाँ पे हमारे को पूरे वहाँ पे पूरा सीन दिखा रखे होते हैं, पूरा वो पूरा बन रखे होते हैं नक्काशी करके प्रॉपर वॉर सीन्स और सब चीज़ों को, ठीक है। तो मे बी जैसे ऐसी फोटोज़ है, आप जब एनसीईआरटी अपनी ओपन करोगे तो उसको ज़रूर देखना ध्यान से, ठीक है। तो विद दिस ये चैप्टर गाइस हमारा फुली कंप्लीट होता है। आई नो लास्ट के जो टू टॉपिक्स है उसमें थोड़ा सा ऐसा लगता है कि इतना समझ में इतना कुछ है नहीं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे उसके बेसिस पे वो मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज में कवर करवा दूंगी। तो विद दिस ये टॉपिक हमारा पूरा complete, chapter complete. I hope crystal clear हो गया होगा आपको। आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट्स के लिए you can go and check out my Instagram ID, और बाकी चैप्टर्स पढ़ने हैं तो मेरे चैनल को जाके चेक करो। सिर्फ History नहीं, पॉलिटिकल, इंग्लिश, ज्योग्राफी और बहुत सारे सब्जेक्ट्स जो भी मैं पढ़ाती हूँ, you can go and check. तो मैं चलती हूँ, बाय।